हेलो फ्रेंड्स, मैं हिमांशु थापा एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं pw upsc Wallah पे। जी हां दोस्तों, हम लोग gc leong कवर कर रहे हैं, चैप्टर बाय चैप्टर कवर कर रहे हैं और आज इसी क्रम में, इसी आप कह सकते हैं सीरीज में, जो कि हमारी है बुक सीरीज बैच, यहां पर हम लोग कवर करने वाले हैं आज नया टॉपिक और वो टॉपिक है आपका आइलैंड्स एंड Coral Reefs. तो हम लोग आज जो बात करने वाले हैं, आज हमारा जो टॉपिक होगा वो टॉपिक हमारा आज क्या हम लोग कवर करने वाले हैं, तो हम लोग कवर करने वाले हैं आइलैंड्स को कवर करने वाले हैं और जो Island के अलावा हमारा है वो है Coral Reefs. ठीक है, तो ये चीजें जो हैं आपको यहां पर मिलने वाली हैं, Island और Coral Reefs मिलने वाला है आज के टॉपिक में। सबसे पहली चीज तो बात करते हैं Island के बारे में। Island जिसको द्वीप भी बोलते हैं हिंदी में, यह है क्या Island? तो सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है कि ये एक लैंड पोर्शन है, it is a land portion जो कि चारों तरफ से, no, which is surrounded by water from all the sides, है ना। तो एक आपका लैंड पोर्शन है, कोई जरूरी नहीं है ऐसा उठा हुआ लैंड पोर्शन हो, ठीक है। एक आपका लैंड पोर्शन है, एक लैंड है जो कि चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है, है ना। It is a land part which is covered from और surrounded by water from all the sides. अब यहां पर सबसे बड़ी बात यह आती है कि ये जो हमारा Island है, ठीक है, ये Island कैसा है, कहां पर है, किस टाइप का यहां पर वाटर है। तो यहां पर ओशियन हो सकता है, ओशियन के बीचों बीच आपको यहां पर दिख सकता है। यहां पर हो सकता है आपका कि, अ, सी हो, कोई हो सकता है कोई गल्फ हो, है ना। तो यहां पर क्या-क्या हो सकता है, यहां पर, अ, ओशियंस में हो सकते हैं ये लैंड पोर्शन, ये आपके सीज में हो सकते हैं, ये आपके गल्फ्स में हो सकते हैं, ठीक है, ये आपके बेज में हो सकते हैं, राइट। तो यहां पर ये हो सकते हैं। प्लस इसके साथ ही साथ आपके बहुत सारे एक लोकल इंपॉर्टेंस रखते हैं कुछ आइलैंड्स, ठीक है, वो कहां हो सकते हैं, तो रिवर्स में हो सकते हैं, रिवर्स में, ठीक है। वो आइलैंड्स आपके लेक्स में हो सकते हैं, लेक्स में। जैसे रिवर्स के बारे में अगर आपको समझना हो तो माजुली Island, माजुली Island जो है ब्रह्मपुत्र रिवर पे बना हुआ है, असम में है माजुली। वैसे लेक अगर देखोगे तो भीमताल हो गया, है ना, या आप चले जाएं कहां पर, जयपुर में चले जाएं, उदयपुर में चले जाएं, तो वहां पर भी आपको लेक्स के बीचों बीच एक Island नजर आते हैं, ठीक है। इनकी इंपॉर्टेंस थोड़ी कम होती है, इधर वालों की इंपॉर्टेंस, अ, ज्यादा होती है, ठीक है। अब हमें क्या बात करनी है, हमें ऑब्वियस सी बात है, हमें बात करनी है यहां पर आइलैंड्स के बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। यहां पर हम लोग आइलैंड्स के बारे में बात करेंगे, will come to this later on.
ये जो मैंने आपको बताया Island के बारे में, यहां पर यही लिखा हुआ है। अब हम लोग अगर Island के बारे में बात करेंगे तो we need to understand types of islands, है ना। हमें क्या करना है, हमें टाइप्स ऑफ आइलैंड्स को समझना है। तो यहां पर आपको मैं बता दूं कि यहां पर पहला टाइप जो हमारा है उसको हम बोलते हैं कॉन्टिनेंटल टाइप, महाद्वीपीय द्वीप जिसको बोलते हैं, कॉन्टिनेंटल आइलैंड्स होते हैं। आप बोलेंगे सर कॉन्टिनेंटल आइलैंड्स क्या होते हैं, किस टाइप के कॉन्टिनेंटल आइलैंड्स होते हैं? तो इसको समझने के लिए एक चीज समझो यहां पर, ये कॉन्टिनेंटल आइलैंड्स शब्द ही क्या है, कॉन्टिनेंटल, है ना। मतलब ये जो आइलैंड्स हैं, ये आइलैंड्स किसका पार्ट होंगे, ये Island पार्ट्स होंगे आपका कॉन्टिनेंट के, है ना। तो हो सकता है इस तरीके से आपका, सोचिए सपोज एक एग्जाम्पल के तौर पे हम बता रहा हूं मैं आपको, इस तरीके से हमारा Island है, ठीक है, this is the island, और यहां पर क्या है, you have water, यहां पर आपका वाटर है, this is the water, ठीक है, ये हमारा Island है and this is the water, ठीक है, इस तरीके से। अब क्या है, हो सकता है, हो सकता है कि यहां पर इसका एक पार्ट, इसका एक पार्ट, इस कॉन्टिनेंट का एक पार्ट क्या हो, ये वाला पार्ट जो हो, ये वाला पार्ट क्या हो जाए, ये वाला पार्ट आपका सबमर्ज कर जाए, नीचे की तरफ धंस जाए, है ना। हो सकता है यहां पर फॉल्टिंग प्रोसेस से, है ना, यहां पर हो सकता है फॉल्टिंग के प्रोसेस से या किसी और प्रोसेस से जो बीच वाला पार्ट है वो क्या हो, धस जाए। तो बीच वाला पार्ट धस जाएगा तो होगा क्या, बीच वाला पार्ट अगर धस जाएगा तो होगा कुछ इस प्रकार से कि यहां पर ये पार्ट आपका इस तरीके से हम लोग देख रहे हैं, जो ये पार्ट जो है वहां पर वो धस गया, वो कहां नीचे चला गया, वो आपका नीचे चला गया, एंड इस तरीके से ये वाला जो पार्ट था, ये वाला पार्ट आपका ऊपर रहा। लेकिन ये जो वाटर है, इधर से वाटर, इधर से वाटर, ये वाटर क्या होंगे, इस डिप्रेशन में आके भर जाएंगे। तो ये वाटर क्या होंगे, ये वाटर जो है इस डिप्रेशन में आके भर जाएंगे, और आपको ये जो पोर्शन दिख रहे हैं, ये पोर्शन, ये पोर्शन क्या दिखेगा, ये पोर्शन आपका अलग हो जाएगा, जिसको हम बोलेंगे कॉन्टिनेंटल Island, है ना। तो यहां पर एक क्या हो सकता है, एक तो यहां पर आपका फॉर्मेशन जो है ये किसकी वजह से हो रहा है, सबमर्जेंस की वजह से हो रहा है, सबमर्जेंस की वजह से, ठीक है, ये जो है आपका सबमर्जेंस की वजह से एक तो हुआ। तो इस तरीके से ये जो Island बना, ये जो Island बना, this is what, this is a type of continental island. ये हमारा महाद्वीपीय द्वीप कहलाता है, महाद्वीपीय द्वीप कहलाता है, ये कॉन्टिनेंटल Island कहलाता है, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है कि सपोज, सपोज आपका कोई लैंडफॉर्म है, इस तरीके से लैंडफॉर्म है जो कि थोड़ा सा क्या है, हल्का सा डीप है, और एक लैंडफॉर्म हल्का सा ऊपर उठा हुआ है, और इस तरीके से आपका ये लैंडफॉर्म बना हुआ है, है ना। और नॉर्मली यहां पर जो है, यहां पर क्या है आपका, this is your sea level, ये आपका सी लेवल है, है ना, ये सी लेवल है, this is your sea level, ऐसे समझ लो, this is your sea level, ये आपका सी लेवल है, अब सपोज क्या हो, सपोज ऐसा हो कि आपका वाटर लेवल बढ़ जाए, आपका सी लेवल जो है बढ़ जाए। सी लेवल बढ़ जाएगा तो क्या होगा कि यहां पर भी पानी आ जाएगा, यहां पर भी पानी आ जाएगा। अगर आपका सी लेवल बढ़ गया, आपका सी लेवल बढ़ गया तो क्या होगा, तो ऑब्वियस सी बात है यहां पर भी पानी आ जाएगा। और ये जो आपको नजर आ रहा है, ये जो आपको नजर आ रहा है, ये एक आपका क्या बन जाएगा, आइलैंड बन जाएगा। ये भी एक टाइप का है, लेकिन ये क्यों, ये कैसे हुआ है, तो ये याद रखिएगा ये राइज इन सी लेवल की वजह से हुआ। ये किसकी वजह से हुआ है, राइज इन सी लेवल, ठीक है। तो यहां पर क्या था, ये वाला पोर्शन जो था लैंड का, ये वाला पोर्शन लैंड का क्या था, थोड़ा लो लाइंग लैंड था। इसको हम लोग कह सकते हैं low lying land. Low lying land मतलब क्या होता है, जो कि आपका थोड़ा सा नीचे होता है पोर्शन, है ना। तो कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी सी लेवल अगर राइज कर जाता है, सी लेवल राइज कर जाता है और ये तटीय, ये तट के पास होगा, कोस्ट के पास होगा, है ना। तो कोस्ट के पास जो रीजन होता है उसमें पानी आपका जो है ऊपर तक भर आता है। ऊपर वाला भाग जो देख रहे हैं यहां पर, वो वाला भाग आइलैंड की तरह नजर आने लगता है। तो इस तरीके से हमारा क्या बन जाता है, ये भी हमारा क्या होता है, this is continental island. Continental island में आपको एक चीज समझनी है, वो ये समझना है कि ये कॉन्टिनेंट का ही पार्ट है। ये किसका पार्ट है, ये कॉन्टिनेंट का ही पार्ट है, आपको ये चीज समझनी है, ठीक है। तो ये बहुत आपको समझना बहुत आसान है। अच्छा, सी और ओशियन में विष्णु क्या होता है फर्क? भाई जो सी होता है ना, that is actually, that is actually very small in size. पहली चीज तो ये, पहली चीज तो क्या कि वो स्मॉल इन साइज होता है। दूसरी चीज, दूसरी चीज, दूसरी चीज जो आपका सी है, सी, ठीक है, सी जो होता है वो कई सारे सी मिलके आपका एक ओशन बनाते हैं, कई सारे सीज मिलके आपका क्या बनाते हैं, एक ओशन बनाते हैं। What about geography optional Suresh? तो सुरेश ज्योग्राफी ऑप्शनल की जहां तक बात है वो आप लोग बहुत जल्दी आप लोग को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, उसके लिए आप लोग परेशान मत हो। यहां पर आते हैं हम लोग, यहां पर देखते हैं इसके बारे में, ठीक है। तो जो आपका सी है, सी हमेशा याद रखिएगा छोटा होगा, है ना, सी हमेशा छोटा होगा, सी में कई सारे गल्फ्स होंगे, और जो ओशन होगा वो बहुत बड़ा वृहद होगा, है ना, जिसमें कई सारे सीज जो होते हैं, कई सारे सी जो होते हैं वो सम्मिलित होते हैं, ठीक है। तो वो महासागर है। प्लस याद रखिएगा कि जो महासागर है इसका निर्माण सबसे पहले हुआ, महासागर जो है इनका निर्माण सबसे पहले हुआ, ओशन जो है उसका फॉर्मेशन सबसे पहले होता है, ठीक है। चलिए, तो यहां पर हम लोग ने देखा, ये हम लोग ने देखा, this is your you know island. इसके आइलैंड के बारे में यहां पर बोला गया है कि uh, ये जो आइलैंड होते हैं इनमें यही बोला गया है, जो मैंने आपको बात बताई, इसमें यही बोला गया है कि जो ये आइलैंड्स हैं बेसिकली इनमें, अच्छा इसमें बताओ तो मुझे बताओ, यहां पर, यहां पर अगर कोई एक्स, एक्स प्रकार का आपको यहां पर आपको क्या मिलता है, फ्लोरा मिलता है। अगर आपको यहां पर एक्स किस्म का फ्लोरा मिलता है, मतलब यहां पर आपको जो पेड़ पौधे हैं वो अगर इधर ऐसे मिलते हैं तो यहां पर भी आपको एक उसी जैसे, उसी के जैसे पेड़ पौधे मिलेंगे, क्योंकि ये तो बाद में आइलैंड बना है ना, ये तो बाद में आइलैंड बना है, है ना। जैसे कहने का मतलब क्या है, आप कह सकते हैं अफ्रीका, अफ्रीका अगर आपको याद है तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट से अलग हुआ क्या, मेडागास्कर। तो मेडागास्कर जो है, मेडागास्कर।
एक Island है, है ना, लेकिन उसमें खूबी कौन सी है? अफ्रीका वाली ही सारी उनमें खूबी है। मतलब उसका जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर, मतलब वो किस तरीके से बना है, है ना, प्लस वहां पर जो फ्लोरा फौना पाए जाते हैं, वहां पर जो एनिमल्स प्लांट्स पाए जाते हैं, वो सभी एक जैसे होते हैं, क्योंकि वो कॉन्टिनेंट का ही पार्ट था। ठीक है, तो यही चीज यहां पर बोली हुई है, यही चीज यहां बोली हुई है। अब क्या है यहां पर आपको समझना, अब यह समझना है कि इनमें भी कॉन्टिनेंटल आइलैंड्स में भी आपके, अ, कुछ अलग-अलग आइलैंड्स होते हैं, जैसे कि आपका इंडिविजुअल Island एक होता है। ठीक है, इंडिविजुअल Island. तो ये इंडिविजुअल आइलैंड्स क्या होते हैं, इंडिविजुअल आइलैंड्स आपके होते क्या हैं? तो ये याद रखिएगा, ये कॉन्टिनेंट्स के जस्ट बगल में होते हैं, जो हमारा कॉन्टिनेंट है उसके बहुत पास होते हैं, है ना। एग्जाम्पल के तौर पे we will, we will go to the map, है ना, हम लोग मैप पे जाएंगे एंड we will see, हम लोग मैप पे देखेंगे कि ऐसे कौन से हैं आपके। तो यहां पर आप देखिए, uh, if you look at this, अगर आप यहां पर देखेंगे, ठीक है, uh, यहां पर अगर हम लोग देखें, uh, ये देखिए आप, now what we can see here is, ये आप देख सकते हैं, this is Madagascar, this is what Madagascar, ये हमारा जो है मेडागास्कर है, ठीक है, this is Madagascar. अब अगर आप मेडागास्कर को देखेंगे, अगर आप मेडागास्कर को देखेंगे और इधर अगर आप देखेंगे तो ये क्या है हमारा अफ्रीका, ये हमारा क्या है अफ्रीका। तो देखिए अफ्रीका के कितने पास है, ये अफ्रीका के कितने पास है। वैसे ही आप अगर यहां देखेंगे तो this is India, this is India, और ये क्या है हमारा श्रीलंका है, जिसको हम पहले सिलोन बोलते थे, यही हमारा क्या है श्रीलंका है, राइट। तो आप श्रीलंका को देखिए, श्रीलंका जो है वो कितने पास है इंडिया के, है ना, श्रीलंका कितने पास है इंडिया के, जो कि पाक स्टेट से अलग हो जाता है बेसिकली, है ना। ये देखते हो तो यहां पर मोजाम्बिक चैनल है, यहां पर क्या है, अ, मोजाम्बिक चैनल से ये अलग हो जाता है। क्लियर है जो मैं बताना चाह रहा हूं आपको यहां पर, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप इधर देखेंगे तो यहां पर है न्यू फाउंडलैंड, यहां पर क्या है, you have new Newfoundland, यहां पर है न्यू फाउंडलैंड, और ये जो न्यू फाउंडलैंड है ये स्ट्रेट ऑफ, स्ट्रेट ऑफ, अ, बेले आइल से अलग हो जाता है, ठीक है। तो ये सारे क्या हैं, ये सारे आपके इंडिविजुअल आइलैंड्स हैं जो कि, जो कि कॉन्टिनेंट के बहुत पास रहे, जो कि कहां है, कॉन्टिनेंट्स के बहुत पास है, ठीक है। तो यही यहां पर लिखा हुआ है, आप अगर पढ़ेंगे हम लोग तो इसको ये समझ लेंगे। यहां पर इंडिविजुअल आइलैंड्स के बारे में क्या लिखा हुआ है देखिए, इंडिविजुअल आइलैंड्स लिखा है, these lies just, just outside the continent, just outside the continent, very much associated with the characteristics features of the mainland of which they were once part. तो ये अफ्रीका, मेडागास्कर जो है ये अफ्रीका का पार्ट था, मेडागास्कर जो है वो अफ्रीका का पार्ट था। उनके दोनों के कैरेक्टरिस्टिक्स बहुत मिलते हैं, दोनों के क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स बहुत मिलते हैं।
ठीक है, तो वो आप ये, ये आपको समझना बहुत जरूरी है, ये समझना बहुत जरूरी है। Some of the outstanding example are, देखो ये मैंने बताया आपको न्यू फाउंडलैंड, ठीक है, Newfoundland separated from the mainland by Strait of Belle Isle, ठीक है, तो बेली आइल्स जो हैं आपके वो कनाडा को न्यू फाउंडलैंड को अलग कर देते हैं। स्ट्रेट है बीच में, मतलब एक वाटर बॉडी है, स्ट्रेट मतलब वाटर बॉडी होता है, नैरो वाटर बॉडी, जो कि न्यू फाउंडलैंड को कनाडा से अलग कर रहा है। वो कनाडा का ही पार्ट था, है ना, लेकिन कुछ हुआ होगा, डिप्रेशन आ गया होगा या लो लाइंग एरिया रहा होगा, जैसे मैंने आपको बताया। ऐसे ही आप देखेंगे मेडागास्कर एक आइलैंड है, मेडागास्कर, ये मेडागास्कर हमने देखा, मोजाम्बिक चैनल जो है उसको अलग कर देता है अफ्रीका से। मोजाम्बिक चैनल जो वाटर बॉडी है, चैनल मतलब एक और अगेन वाटर बॉडी होती है, वो वाटर बॉडी किसको अलग कर रही है, अफ्रीका को अलग कर दे रही है, किससे, मेडागास्कर से। इसी के तरीके से देखोगे सिलोन, सिलोन मतलब श्रीलंका, श्रीलंका जो है वो पाक स्ट्रेट से अलग हो जा रही है, नहीं तो ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट का पार्ट था, ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट का पार्ट था, श्रीलंका भी इंडिया का पार्ट था, है ना। इसी तरीके से आप देखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया के पास चले जाओ तो तस्मानिया है, तस्मानिया अलग किससे हो रहा है, बास स्ट्रेट से हो रहा है। इसी तरीके से आपका फॉर्मोसा है, फॉर्मोसा किससे हो रहा है अलग, फॉर्मोसा स्ट्रेट से हो रहा है। ये सभी जो है कॉन्टिनेंट का पार्ट थे, है ना, ये सभी कॉन्टिनेंट का पार्ट थे। तो ये पहला आपका इंडिविजुअल आइलैंड है। इसके बाद आता है क्या, आर्किपेलागोज। आर्किपेलागोज जो होते हैं this is group of island. Archipelagos को हम लोग क्या बोलते हैं, आइलैंड ग्रुप्स या आर्किपेलागो। तो कभी भी शब्द देखो आर्किपेलागो, तो ये आर्किपेलागो जो होते हैं ग्रुप ऑफ आइलैंड्स होते हैं, ठीक है। अब यहां पर आपको एक चीज समझनी पड़ेगी कि ये भी कॉन्टिनेंट का पार्ट होते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, आपको यहां पर दिखेगा एग्जाम्पल के तौर पे ब्रिटिश आइलैंड्स, तो ब्रिटिश आइलैंड जो है वो यूरोप का पार्ट थे, ठीक है। इसी तरीके से बेलियरिक आइलैंड्स हैं आपके मेडिटेरेनियन सी में, तो ये जो आइलैंड्स है ये मेड-, ये आपके यूरोप और अफ्रीका का पार्ट थे, ठीक है। ऐसे ही आप देखेंगे एजियन सी, एजियन सी के भी जो आपके, अ, आइलैंड्स हैं वो आइलैंड्स किसका पार्ट है, वो आइलैंड्स पार्ट है आपका, अ, यूरोप का, ठीक है। तो यहां पर हम लोग देख रहे हैं, जो जिनको मैं बता रहा हूं इसको हम लोग देख लेते हैं, अ, what ever I am saying, इसको मैं दिखा देता हूं आपको। तो ये देख सकते हैं आप यहां पर, तो ये वाला जो पोर्शन देख रहे हो ये मेडिटेरेनियन सी वाला पोर्शन है, है ना। और यहां पर तुम देखोगे यहां पर तो बहुत सारे आइलैंड नजर आएंगे, यहां पर बहुत सारे आइलैंड नजर आएंगे। इसको हम लोग थोड़ा सा, अ, we will see कि बड़ा करके क्लियर होता है कि नहीं। अच्छा रहने दो, क्लियर नहीं हो रहा है तो let it be like this, ठीक है। तो ये नहीं है यहां पर, इसमें देखें अगर वी कैन सी, इसमें भी क्लियर इतना नहीं है, चलो कोई नहीं, है ना। तो मतलब यहां पर आपको जो आइलैंड्स हैं वो छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं, उनको देखना था आपको। अ, खैर एनीवेज हम लोग आगे बढ़ते हैं।
अब हम लोग बात करते हैं आर्कीपिलागो में ही एक और कहानी आपको समझ में आएगी आर्कीपिलागो की ही, वो है क्या, फेस्टून्स। ये भी आइलैंड होते हैं, है ना, लेकिन ये आइलैंड जो होते हैं ये आइलैंड आर्क्स होते हैं। क्या होते हैं? आइलैंड आर्क्स होते हैं। इनको हम क्या बोलते हैं? Island arcs. अब ये आइलैंड आर्क्स बेसिकली जो है ना, इनका रिलेशन जो है, इनका रिलेशन याद रखिएगा माउंटेन से और वॉल्केनो से होता है। इनका रिलेशन जो होता है किससे होता है? माउंटेन एंड वॉल्केनो से होता है। जब ये physical geography है ना, physical geography आप पढ़ेंगे तब आपको ये समझ में आएगा। physical geography में जब ये पढ़ेंगे तब आपको ये समझ में आएगा कि जो आइलैंड आर्क्स हैं ये आइलैंड आर्क्स कैसे बनते हैं, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी में आपको समझ में आएगा। अब आइलैंड आर्क्स में अगर हम लोग बात करें तो बहुत सारे आइलैंड आर्क्स हैं हमारे पास, ठीक है। जैसे कि आप देखते हैं, आपने देखा होगा इंडोनेशिया, आपने देखा है इंडोनेशिया, तो इंडोनेशिया वर्ल्ड का सबसे बड़ा आर्कीपिलागो है, है ना। वर्ल्ड का सबसे बड़ा आर्कीपिलागो कौन सा है? इंडोनेशिया वर्ल्ड का सबसे बड़ा आर्कीपिलागो है, ठीक है। देखिए क्यूट हिंदी में हमारा, मैं हिंदी, ये इंग्लिश चैनल है हमारा, ठीक है। इंग्लिश चैनल में सारी चीजें आपको इंग्लिश में रहती हैं, हालांकि मैंने इसमें स्लाइड में हिंदी में भी चीजें लिखी हुई हैं। हिंदी चैनल है हमारा, आप लोग ने अगर ज्वाइन नहीं करा अभी तक तो ज्वाइन कर लीजिए pw upsc वाला हिंदी चैनल। उसमें मैं डेली दो बजे आता हूं, है ना, डेली मेरी दो बजे क्लास होती है, तो आप लोग वो चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर हम लोग जो है वहां पर हिंदी में पढ़ते हैं, प्योर हिंदी चैनल है वो, है ना। तो प्लीज प्योर हिंदी वाले जो है वहां पर ज्वाइन कर ले, आपको वहां पे बहुत फायदा होगा। तो आपने देखा होगा इंडिया में इस तरीके से, अगर आप इंडिया का नक्शा आपने देखा है, मैप देखा है, तो इस तरीके से आप देखते हैं, ठीक है। तो यहां पर आप देखते हैं क्या है, इस तरीके से आपको आइलैंड आर्क नजर आता है इस तरीके से। ये आइलैंड आर्क है, ये सारे जो आइलैंड हैं ये एक आर्क का शेप लिए हुए हैं, और ये इंडोनेशिया है, है ना, जिसमें सुमात्रा है, जावा है, बाली है, राइट। ये सारे आइलैंड आर्क के शेप में है। इसी तरीके से आप अगर देखेंगे तो आपको अल्यूशन आइलैंड, अल्यूशन आइलैंड जो कि अलास्का के पास है, वहां पर भी आपको दिख जाएगा, वो भी आर्क के शेप में है। फिर आप देखेंगे अगर आप अगर साइबेरिया की तरफ चले जाएंगे तो साइबेरिया में पैसिफिक ओशन में क्यूराइल आइलैंड्स हैं, राइट, वहां पर आपको क्यूराइल आइलैंड्स मिलेंगे, वो भी आर्क के शेप में है। इसी तरह रियूक्यू आइलैंड्स भी आपको दिखेगा, और बहुत सारे पैसिफिक ओशन में आपको ऐसे आइलैंड आर्क्स नजर आते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग अगर बात करेंगे तो हम लोग यहां बात करेंगे अब दूसरी कैटेगरी पे। अभी तक हमने पहली कैटेगरी बात करी, कौन सी पहली कैटेगरी बात करी? कॉन्टिनेंटल आइलैंड्स की, है ना भैया। किसकी बात करी? कॉन्टिनेंटल। सर कॉन्टिनेंट का जो पार्ट है वो हमारे कॉन्टिनेंटल आइलैंड है, फिर चाहे वो इंडिविजुअल आइलैंड हो सर, फिर चाहे वो आर्कीपिलागो हो या फिर वो फेस्टून्स हो, सब सर कॉन्टिनेंट्स का ही पार्ट है। ये कॉन्टिनेंट से किसी कारणवश दूर हो गए, है ना। लेकिन कुछ अब आपके आइलैंड ऐसे हैं जिनका कॉन्टिनेंट से कोई भी संबंध नहीं है, है ना। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। ओशन देख रहे हो, विशालकाय ओशन, बहुत बड़ा, वहां आसपास कोई कॉन्टिनेंट नहीं नजर आ रहा है, बीच में आपको एक टीला नजर आ रहा है, बीच में आपको एक लैंड का पोर्शन नजर आ रहा है, राइट। तो इसका सम, ये कैसे आइलैंड होते हैं? ये आइलैंड होते हैं ओशियानिक आइलैंड। चले जाओ लक्षद्वीप, लक्षद्वीप आप चले गए, देख रहे हैं आप, आपको कुछ दिख नहीं रहा है आसपास, केवल लक्षद्वीप आइलैंड नजर आ रहा है, चारों तरफ दूर दूर तक कोई लैंड नहीं है। तो वो क्या है, वो किसका पार्ट है? लक्षद्वीप जो है, लक्षद्वीप ओशियानिक आइलैंड है। ऐसे ही हवाई चले जाओ, हवाई आइलैंड पैसिफिक ओशन के बीच में, एकदम बीचों बीच। हालांकि वो हवाई में कब्जा यूएसए का जरूर है, है ना, वहां पर यूएसए कंट्रोल करता है, यूएसए का पार्ट है वो, बट अगर आप बात करेंगे तो क्या वो यूएसए के लैंड के पास है कहीं आसपास? दूर दूर तक नाता नहीं है भैया, दूर दूर तक नाता नहीं है। तो ऐसे आइलैंड जो हैं, ऐसे आइलैंड जिनका कॉन्टिनेंट से कोई मतलब नहीं होता है, जिनकी कैरेक्टरिस्टिक्स, जो इनके फीचर्स होते हैं वो हमारे कॉन्टिनेंट से बहुत अलग होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं ओशियानिक आइलैंड। उनको क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं ओशियानिक आइलैंड। क्लियर है बात यहां पर आपको? उनको बोलते हैं ओशियानिक आइलैंड। तो ये याद रखिएगा कि जब हम ओशियानिक आइलैंड के बारे में बात करते हैं तो ये वो आइलैंड है जिनका कॉन्टिनेंट से कोई नातेदारी नहीं है, रिश्तेदारी नहीं है। दे आर नॉर्मली स्मॉल, पहली चीज तो, and are located in the mids of ocean, मतलब कि महासागर के मध्य में होते हैं। ये स्मॉल होते हैं, छोटे होते हैं, और ये ओशन के एकदम बीच में होते हैं। दे हैव नो कनेक्शन, याद रखिएगा, they have no connection with the mainland. ये बहुत बड़ी लाइन है, they have no connection with the mainland, ठीक है, जो कि हंड्रेड्स और थाउजेंड्स ऑफ माइल्स अवे होता है, जो कि आपका मीलों दूर होता है, है ना, सैकड़ों मीलों, हजारों मीलों दूर होते हैं कॉन्टिनेंट्स, वो वाले आइलैंड हम बात कर रहे हैं, उनको हम बोलते हैं ओशियानिक आइलैंड। अब ये याद रखिएगा, they have a flora and fauna unrelated to those of the continents. तो इनका जो फ्लोरा और फौना होता है, है ना, इनकी जो यहां पर प्लांट्स और एनिमल्स मिलते हैं ये अलग किस्म के होते हैं, ये आपको कॉन्टिनेंट में देखने ही को नहीं मिलते हैं। क्यों? क्योंकि यहां का क्लाइमेटिक कंडीशन अलग है, यहां का सॉइल अलग है, राइट। तो यहां पर एकदम अलग आपको स्पीशीज मिलते हैं। हवाई में चले जाओ एकदम स्पीशीज, गालापागोस में चले जाओ एकदम अलग स्पीशीज, है ना, ये सारे अलग है। तो यहां याद रखिएगा, गैलापागोस में चले जाएंगे आप तो many unique species of animals आपको मिलेंगे यहां पर, अलग अलग विचित्र आपको यहां पर प्राणी मिलेंगे। Due to their remoteness from the major trading centres of the world, most of the oceanic islands are very sparsely populated. ये बहुत बड़ी बात है, याद रखिएगा। क्या कि क्योंकि ये बहुत दूर हैं, क्योंकि ये मेन लैंड से बहुत ज्यादा दूर होते हैं, तो यहां पर आपको जनसंख्या भी ज्यादा नहीं मिलती है, है ना, यहां पर आपको पॉपुलेशन भी नहीं मिलती। कई सारे तो ऐसे ओशियानिक आइलैंड है जिसमें आज तक मनुष्य है कभी बसा ही नहीं है, कभी वहां पर जाके उसने कोई रहा ही नहीं है, ऐसे भी आइलैंड्स हैं आपके, ठीक है। Some of them provide useful stops for aeroplanes And ocean streamers that ply between continents across vast stretches of water. Generally speaking, oceanic islands fall into one of the following groups. तो देखिए यहां पर क्या बात कही गई है, कहा गया है कि इनमें लोग कैसे आए होंगे। लोग इसलिए आए होंगे, अगर आप जा रहे हैं एक महाद्वीप से, एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट जो कि बहुत लंबा है, जिसकी दूरी बहुत ज्यादा है, बीच में क्या पड़ गया, बीच में पड़ गया आपके आइलैंड। भैया यहीं आराम कर लो, यहीं अपनी शिप लगा लो, यहीं आराम कर लो, एक रात रुक लो, है ना, उसके बाद खा पी के एक दो दिन रुक के फिर हम लोग चलेंगे। तो ट्रेडर्स कई बार स्टॉप की तरह यूज करते थे उसको, क्या करते थे, स्टॉप की तरह यूज करते थे। ऐसे ही ऐसे ही बहुत लंबा स्ट्रेच है ओशन का, है ना, ओशन का बहुत लंबा स्ट्रेच है, तो एरोप्लेन वहां पर आके लैंड करते हैं, फ्यूल भरते हैं और फिर वहां से उड़ते हैं, राइट। तो इस तरीके से अब अगर ओशियानिक आइलैंड की बात करें तो ओशियानिक आइलैंड में कौन कौन से टाइप्स होते हैं। ओशियानिक आइलैंड बेसिकली दो टाइप के होते हैं। एक टाइप आपका बड़ा ही फेमस टाइप है, वो क्या है, वॉल्केनिक आइलैंड। तो ऑब्वियस सी बात है, ऑब्वियस सी बात है ये वॉल्केनिक आइलैंड्स कैसे बने। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे, इस तरीके से ये मिड ऑफ द ओशन है, है ना, ये मिड ऑफ द ओशन है, ये हमारा ओशन बेड है, ये क्या है, ओशन बेड है। अब यहां से क्या होता है, यहां से क्रैक्स के थ्रू आपका लावा निकलता है, लावा निकलता है, ये ये लावा इतना ऊंचा होने लगता है, ये लावा इतना ऊंचा हो जाता है कि ये क्या होता है, कभी कभी ये ओशन के ऊपर भी आ जाता है, ठीक है, ये ओशन के क्या होता है, ऊपर भी आ जाता है, और इसी को हम बोलते हैं क्या, वॉल्केनिक आइलैंड। जैसे कि Indonesia, Caribbean islands, Philippines islands, ये सब क्या है, ये वॉल्केनिक आइलैंड है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल आपको मैं बताऊं, इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल बताऊं मैं, इंडोनेशिया और जो आपके you know Philippines है, उनका संबंध है कॉन्टिनेंट से। लेकिन यहां पर एक आपको प्योर ओशियानिक आइलैंड में बता रहा हूं, है ना, जो कि है हवाई आइलैंड। हवाई आइलैंड याद रखिएगा, हवाई आइलैंड जो हो गया है ना, ये हवाई आइलैंड क्या है बेसिकली, हवाई पैसिफिक ओशन के मिडिल में है, एकदम पैसिफिक ओशन के मिडिल में है हवाई आइलैंड, इसका एग्जाम्पल है। और इस तरीके का एक आइलैंड जो हवाई में है उसका नाम है मौना लोआ। याद रखिएगा इसका नाम क्या है, मौना लोआ। मौना लोआ जो है हवाई में एक आइलैंड है, which is a volcanic island, जहां पर आज भी इरप्शन हो रहा है, जहां पर आज भी इरप्शन हो रहा है, ठीक है। तो ये होते हैं आपके क्या, ये होते हैं आपके वॉल्केनिक आइलैंड्स, इनका फॉर्मेशन इसी तरीके से होता है, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करें तो volcanic islands are scattered in most of the earth's ocean, ठीक है। The Pacific Ocean they occur in several groups as Hawaii, जो मैंने आपको बताया, गालापागोस आइलैंड भी इसी का एग्जांपल है, and the South Sea island, ठीक है। तो ये तीन आपके बड़े फेमस हैं। इसके साथ साथ in the Atlantic the Azores, Azore island जो है अटलांटिक ओशन में, असेंशन जो है, सेंट हेलेना है, मडीरा है, कैनरी आइलैंड है, ये भी आपके वॉल्केनिक है। इंडियन ओशन में अगर हम लोग बात करें तो मॉरिशस हो गया आपका, रीयूनियन हो गया, ये भी वॉल्केनिक आइलैंड है इंडियन ओशन में, ठीक है। अंटार्कटिका ओशन जो है वहां पर साउथ सैंडविच आइलैंड है, बोवेट आइलैंड है, और भी बहुत सारे आइलैंड्स हैं जो कि क्या है, वॉल्केनिक है नेचर में। तो ये आपको ओशन में बहुत सारे मिलेंगे, ये नाम आपको मालूम होने चाहिए कौन से कहां पर है, ये नाम आपको मालूम होने चाहिए कौन से कहां पर है, ठीक है।
इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो यहां पर आता है क्या, कोरल Island आता है। कोरल Island, तो कोरल Island वॉल्केनिक Island से बड़ा ही अलग है। वॉल्केनिक Island हो सकता है, वॉल्केनिक Island हो सकता है कि अगर ये मैं this is the sea level, ये अगर सी लेवल है तो वॉल्केनिक Island की हाइट हमारी हो सकती है ज्यादा हो, इस तरीके से हो सकता है वॉल्केनिक Island हो, ये हमारा वॉल्केनिक Island हो सकता है। लेकिन हम जब कोरल के बारे में बात करते हैं तो कोरल बेसिकली आपको एकदम सी लेवल पे मिलता है, एकदम सी लेवल के बराबर में मिलता है, है ना, ये सी लेवल के बराबर मिलता है। जैसे कि लक्षद्वीप, लक्षद्वीप जो है, लक्षद्वीप क्या है आपका, एक कोरल Island है, है ना, जिसे लकाद्वीप भी बोलते हैं, कोरल Island. जैसे कि बरमूडा है आपका, बरमूडा अटलांटिक ओशन में बरमूडा ट्रायंगल्स, वहां पर भी जो बरमूडा आइलैंड्स हैं वो भी क्या है, कोरल Island है। अब ये बात आती है आपकी कि कोरल Island बनते कैसे हैं, ठीक है, इसको मैं समझा देता हूं आपको एक बेसिक डेफिनेशन में। तो कोरल Island जो बनते हैं, कोरल Island बहुत सारी कंडीशंस तो चाहिए हैं, लेकिन आप कोरल Island समझिए कैसे बनते हैं। यहां पर, यहां पर एक छोटा सा आपको ऑर्गेनिज्म मिलता है, छोटा सा ऑर्गेनिज्म, ठीक है। इस छोटे से ऑर्गेनिज्म का नाम होता है पॉलिप्स, याद रखिएगा इसका नाम क्या होता है, पॉलिप्स नाम होता है, ठीक है। अब ये पॉलिप जो होता है बहुत शॉर्ट लिव्ड, बहुत शॉर्ट लिव्ड ऑर्गेनिज्म है, बहुत ही कम समय के लिए ये जीवित रहता है पॉलिप्स, ठीक है। अब पॉलिप्स क्या करता है, पॉलिप्स अपने ऊपर एक कवच बना लेता है। एक ये क्या बनाता है, ये एक आपका कवच या जिसको बोलते हैं हम शेल बनाता है, ठीक है। ये आपका क्या बनाता है, शेल बनाता है। और ये कैसे बना लेता है शेल, शेल ये ऐसे बना लेता है क्योंकि जो पॉलिप्स हैं ये सिक्रीट करते हैं कैल्शियम को, है ना, ये कैल्शियम सिक्रीट करते हैं। याद रखिएगा पॉलिप्स क्या कर रहे हैं, ये कैल्शियम को सिक्रीट करते हैं, इनसे कैल्शियम निकलता है और इससे बनता है क्या, इनका शेल बनता है, जो कि बेसिकली क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का होता है। किसका होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का होता है, ठीक है। अब क्या हो रहा है यहां पर, अब ये हो रहा है कि ये बहुत सारे पॉलिप्स आपके रहते हैं, बहुत सारे पॉलिप्स आपके होते हैं, और सभी पॉलिप्स जो हैं, जितने भी आप पॉलिप्स देखते हैं, जो पॉलिप्स हैं, इनमें आप देखेंगे कि यहां पर एक आपको कवच नजर आएगा। इसमें आपको क्या नजर आएगा, एक आपको शेल नजर आएगा। यहां पर एक आपको क्या नजर आएगा, एक शेल नजर आएगा, ठीक है। तो ऐसे शेल बन जाते हैं और फिर ये बहुत जल्दी मर जाते हैं, और मरने के बाद इनके ऊपर भी लेकिन क्या होते हैं, पॉलिप्स बहुत सारे जिंदा हो जाते हैं। इनके ऊपर बहुत सारे क्या हो जाते हैं, जिंदा, फिर से बहुत सारे जिंदा हो जाते हैं, मतलब कि बर्थ ले लेते हैं बहुत सारे आपके नए पॉलिप्स। और ये नए पॉलिप जो है ये भी अपना क्या बना लेते हैं, शेल बना लेते हैं, ये शेल बना लेते हैं। और ये जो शेल बनाते हैं ये बहुत ठोस होता है। ये शेल जो होता है कैल्शियम कार्बोनेट का बहुत ठोस होता है। इसी शेल को हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, मूंगा बोलते हैं, है ना। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं कोरल। इसी को क्या बोलते हैं, कोरल बोलते हैं। तो ये धीरे धीरे करके होता क्या है, धीरे धीरे करके ये समुद्र के लेवल तक आ जाता है।
ये समुद्र तल तक आ जाता है एकदम, है ना। और इस तरीके से, इस तरीके से कैल्शियम कार्बोनेट वाली हार्ड सरफेस आपको मिल जाती है, ठीक है। और ये एक्चुअली क्या कहलाता है, कोरल कहलाता है। This is what is coral. और यही बन रहा है आपका क्या, कोरल Island. यही बन रहा है क्या, यही आपका कोरल Island बन जाता है। क्लियर है बात? तो आपको हमने दिखा दिया यहां पर कोरल Island में। और कोरल Island में अगर आप देखेंगे तो कौन कौन से कोरल Island हैं आपके, तो देख सकते हैं मार्शल आइलैंड्स हैं। मार्शल Island जो है ये कोरल Island है, ठीक है। गिलबर्ट आपका है, एलिस Island है, ये सब कहां पर है, पैसिफिक ओशन में सारे। फिर मार्शल, गिलबर्ट, एलिस, ये सारे Island जो है कहां पर है, पैसिफिक ओशन में। अच्छा एक चीज और बता दे, बर्म्यूडा बहुत फेमस है, Bermuda triangle, Bermuda island Atlantic ocean में है, जबकि आप जानते हैं लक्षद्वीप या इसका पुराना नाम था लकाद्वीप और मालदीव, ये इंडियन ओशन में है, है ना। ये कहां पर है, ये इंडियन ओशन में है। तो इस तरीके से आपको जो है ये सारे के सारे मैंने क्या बता दिए, ये सारे के सारे मैंने आपको बता दिए आइलैंड्स के बारे में। हम लोगों ने बात कर ली किसके बारे में, आइलैंड्स के बारे में बात कर ली, ठीक है। अब हम लोग बात करने वाले हैं किसके बारे में, अब हम लोग बात करने वाले हैं Coral Reefs के बारे में, ठीक है। हम लोग बात करने वाले हैं Coral Reefs के बारे में, और Coral Reefs कहां पर होते हैं, कौन सी उसमें आप कह सकते हैं कंडीशंस क्या क्या होती हैं, उसके बारे में हम लोग बात करते हैं, लाइन बाय लाइन समझते हैं यहां पर, ठीक है। Coral Reefs के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे तो याद रखिएगा कि ये कहां मिलते हैं, तो ये ट्रॉपिकल सीज में मिलते हैं, ठीक है। ये आपको याद रखिएगा ट्रॉपिकल सी में मिलते हैं। अब ये ट्रॉपिकल सी क्या होता है, तो ट्रॉपिकल सी भैया इस प्रकार से जो आप देख रहे हैं थर्टी डिग्री से लेके थर्टी डिग्री नॉर्थ तक, ठीक है, थर्टी डिग्री साउथ से लेके थर्टी डिग्री नॉर्थ जो है, यहां पर आपको, यहां पर ये आपको कोरल इस रीजन में मिलेगा जो मैंने हाईलाइट करा है, ठीक है। Many kinds of animals and marine organisms such as coral polyps, हमने अभी बात करी कोरल पॉलिप्स की, कैल्केरियस, कैल्सेरियस या एल्गी, कुछ एल्गी होता है, shell forming creatures, shell forming creatures and lime secreting plants live in large colonies, ठीक है। अब समझिए आप एक चीज कि यहां पर पॉलिप्स हो गया, पॉलिप्स जानते हैं आप, शेल अपना बना रहा है, है ना, वो जो है आ, कैल्शियम को सिक्रीट कर रहा है। ऐसे ही बहुत सारे आपके एल्गी होते हैं, एल्गी काई जैसी, काई जैसे जो कि सिक्रीट करते हैं लाइम को, कैल्शियम को। कुछ ऐसे आपके एनिमल्स होते हैं जो शेल बनाते हैं, बहुत सारे ऐसे एनिमल्स हैं शेल जो बनाते हैं। प्लस आपके बहुत सारे ऐसे प्लांट्स होते हैं जो लाइम को सिक्रीट करते हैं, जो कि सिक्रीट कर रहे हैं, मतलब बाहर की तरफ क्या निकाल रहे हैं, लाइम निकाल रहे हैं। ये एक लार्ज कॉलोनी में रहते हैं, बड़ी वृहद कॉलोनी में रहते हैं, ठीक है। Though they are very tiny creatures, their ability to secrete calcium carbonate within their tiny cells has given rise to a peculiar type of marine landform.
ठीक है, तो याद रखिएगा कि भले ही ये बहुत छोटे छोटे हैं, पॉलिप बहुत छोटा है, है ना, लेकिन इन लोग की जो कैल्शियम कार्बोनेट सिक्रीट करने की एबिलिटी है, क्षमता है, वो बहुत ज्यादा है। और वो बहुत ज्यादा होने की वजह से क्या होता है, वो बहुत ज्यादा होने की वजह से यहां पर एक अलग किस्म का स्पेशल लैंडफॉर्म आपका बन रहा है, अलग किस्म का लैंडफॉर्म बन रहा है। ठीक है, they exist in numerous, numerous species of many forms, colours and shapes. तो याद रखिएगा बहुत सुंदर सुंदर आपको होते हैं। ठीक है, इनके कलर अलग होते हैं, इनके शेप्स अलग होते हैं, इनके फॉर्मेशन एकदम अलग अलग होता है। ये बहुत खूबसूरत होते हैं, जो आपने देखे हैं रंग बिरंगे, जो आज थंबनेल में भी लगे हुए हैं, आप थंबनेल में भी देख रहे हैं कोरल रीफ्स बने हुए हैं, तो ये खूबसूरत कोरल रीफ होते हैं। अंडर, अंडर, uh, फेवरेबल कंडीशंस, याद रखिएगा ये शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है, अंडर फेवरेबल कंडीशंस। फेवरेबल मतलब कि कुछ एक पर्टिकुलर कंडीशन होगा वहीं पर ये होंगे। Under favourable condition they grow in great profusion just below the water level. ठीक है, तो एक चीज और आपको याद रखनी है यहां पर क्या, कि just below the water level, जो वाटर लेवल होता है उसके बहुत करीब ये रहते हैं, उसके बहुत करीब रहते हैं। क्यों रहते हैं अभी हम लोग देखेंगे। Taking coral animals as a whole, the polyps are the most abundant. ठीक है, तो यहां पर हमने देखा कि को-, अगर कोरल में बात करें तो पॉलिप जो है वो सबसे ज्यादा आपको मात्रा में मिलता है, अबंडेंट है। एंड ऑल्सो मोस्ट इंपॉर्टेंट, और सबसे इंपॉर्टेंट भी यही है, each polyp resides in tiny cup of coral and helps to form coral reefs. ठीक है, तो ये याद रखिएगा, टाइनी कप जो शेल है उसी को हम कोरल बोलते हैं। तो ये छोटे-छोटे कप जैसे आप आकृति में अपने आप को रहते हैं, कवच बना के रहते हैं। ठीक है, उन्हीं में हम उसी को हम क्या बोलते हैं, वही आपके जब इकट्ठा होते चले आते हैं तो आपका बनता है कोरल रीफ। ठीक है, इसके बारे में आगे हम लोग और पढ़ते हैं। व्हेन दे डाई, जब वो मर जाते हैं, when they die their limy skeleton are cemented into coralline limestones. ठीक है, तो यही मैंने आपको बात बताई थी, यही मैंने बात बताई थी यहां पर। ठीक है, कि ये जो धीरे धीरे जब ये मर जाते हैं, कोरल जब डेड हो जाते हैं, यहां पर ये डेड हो जाते हैं, तो ये जो देख रहे हैं आप, ये, ये क्या बन रहा है, ये आपका बन रहा है शेल। और ये शेल बेसिकली क्या है, इसी को कोरल बोल रहे हैं। और ये शेल बना किससे है, लाइमस्टोन। तो लाइमस्टोन का लैंडफॉर्म आपको यहां पर नजर आ रहा है, ठोस ठोस लाइमस्टोन का लैंडफॉर्म नजर आ रहा है आपको यहां पर। ठीक है, तो यही चीज यहां बोलिए, they are also non reef building species, there are also non reef building species precious corals. ठीक है, precious corals of the Pacific Ocean and the red corals of the Mediterranean which may survive in the colder and even the deep waters. देखो अब क्या है, एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन यहां पर क्या बात करी गई है, एक्सेप्शन बात करी गई है। एक कोरल होता है आपका क्या, रेड कोरल होता है, रेड कोरल। ठीक है, ये रेड कोरल जो है, ये रेड कोरल कहां मिलता है, तो ये रेड कोरल आपको मेडिटेरेनियन सी में मिलेगा। कहां मिलता है ये बेसिकली रेड कोरल, तो याद रखिएगा मेडिटेरेनियन सी। ये वही मेडिटेरेनियन सी है जो कि पास आपका यूरोप और अफ्रीका के बीच में। ठीक है, वहां पर जो ये रेड कोरल है, ये बहुत हाई ये ठंडे टेम्परेचर में भी रह लेगा। नॉर्मली कोरल्स जो होते हैं, है ना, पॉलिप्स, पॉलिप्स आपके नॉर्मली रह नहीं पाते हैं, लेकिन ये ऐसा कोरल है जो कि ठंडे टेम्परेचर पर रहता है। इवन ये बहुत गहराई में रह लेता है फोटोसिंथेसिस के बगैर। तो कोरल के लिए टेम्परेचर बहुत मैटर करता है और कोरल के लिए फोटोसिंथेसिस की एक्टिविटी बहुत मैटर करती है। लेकिन ये ऐसा है, रेड कोरल ऐसा है आपका, ठीक है, या आपका एक और पैसिफिक ओशन में जो है प्रेशियस, प्रेशियस कोरल, ये एक्सेप्शन है, प्रेशियस कोरल्स ये एक्सेप्शन है पैसिफिक ओशन के, जो कि ठंडे पानी में भी रह ले रहे हैं, जो कि ठंडे पानी में भी रह रहे हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन अगर आपका आता है तो आपको याद रखना है क्या कि रेड कोरल और प्रेशियस कोरल जो है मेडिटेरेनियन और पैसिफिक के रेस्पेक्टिवली, ये ठंडे पानी में भी, इनफैक्ट ये डीप सी में भी रह सकते हैं। ये स्पेशल आपकी आप कह सकते हैं कि कैटेगरी है, ठीक है। अब यहां पर देखिए, as a rule they thrive well, as a rule they thrive well only in the warmer tropical sea. तो बेसिकली अगर हम बात करें तो इनके लिए बेस्ट क्या होता है कोरल्स के लिए, ट्रॉपिकल वार्मर सी होता है। The reef building coral survive best under the following condition. तो अब यहां पर याद रखना है कि ये जो कोरल्स हैं ये रीफ बिल्ड करते हैं, जबकि ये दो हैं ये रीफ नहीं बनाते हैं, ये नॉन रीफ कोरल्स हैं। याद रखिएगा ये नॉन रीफ बिल्डिंग कोरल्स हैं। इनसे आपको, इनसे आपको याद रखिएगा, इनसे आपको कोई भी, है ना, ये जो रेड कोरल है, प्रेशियस कोरल है, इनसे आपको रीफ नहीं मिलता है। तो रीफ जो बनेगा उसके लिए स्पेशल कंडीशंस हैं, आइए देखते हैं हम लोग। सबसे पहला कंडीशन वार्मर टेम्परेचर, ठीक है, the water temperature should be warmer. जो हमारा वाटर का टेम्परेचर है, जो हमारा जल का टेम्परेचर है, वो आपका ज्यादा होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए। It should not be below 20 degree centigrade. 20 degree centigrade से कम नहीं होना चाहिए पानी का तापमान, ठीक है। अगर ऐसा होगा तो आपके कोरल सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। This virtually limits the areal distribution of corals, ठीक है। एरियल मतलब क्या होता है? एरियल मतलब होता है आपका क्षेत्र, क्षेत्र हम जिसको बोलते हैं, है ना। तो एरियल डिस्ट्रीब्यूशन आपका जो है वो क्या हो जाता है, वो आपका कम हो जाता है यहां पर, ठीक है, to the tropical and sub tropical. तो यही बात ये बोल रहा है, क्या बोल रहा है कि आपको ये मिलेंगे, तो ये कोरल कहां मिलेंगे, तो ये कोरल आपको मिलेंगे ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल में, ठीक है। वही चीज मैंने जो बताई 30 डिग्री नॉर्थ से लेके 30 डिग्री साउथ में। पहली चीज तो ये, पहली कंडीशन ये है कि आपको ये यहीं पर मिलेंगे, यहीं पर मिलेंगे आपको। लेकिन इसमें भी कंडीशंस कुछ हैं। क्या कंडीशंस हैं इसमें? कंडीशन ये है, again they will not flourish, again they will not flourish where there are colder currents, where there are colder currents, ठीक है। तो अब जैसे हमने बात करी यहां पर, ये बात करी, तो आप जानते हैं कि यहां पर हम जब बात करते हैं तो इस तरीके से, you know we have Africa, हमारा अफ्रीका है इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से हमारा जस्ट अ सेक, हमारा अफ्रीका है, ठीक है। अब यहां पर क्या है, अगर अफ्रीका को हम लोग देखेंगे तो यहां पर चलती हैं इस तरफ, यहां चलती हैं कोल्ड करंट्स। कौन सी कोल्ड करंट्स? तो यहां पर चलती हैं कैनारी जैसे, यहां पे क्या चलती हैं, कैनारी कोल्ड करंट्स चलती हैं। वैसे ही यहां पर चलती हैं इस तरफ, यहां पर चलती हैं कोल्ड करंट्स। कौन सी कोल्ड करंट्स? तो यहां चलती हैं Benguela cold currents, Benguela cold currents, ठीक है। सिमिलरली हम लोग देखते हैं, सिमिलरली हम लोग देखते हैं कि इस तरीके से, इस तरीके से आपका वो है, है ना, साउथ अमेरिका है आपका, तो यहां पर भी चलती हैं, यहां पर भी चलती हैं क्या, यहां पर भी चलती हैं पेरू करंट्स, पेरू करंट्स। ये सारे क्या हैं, ये सारी ठंडी करंट्स हैं। इस तरीके से अगर हम लोग बात करें तो यहां पर जो हमारा वो है कैलिफोर्निया है, यहां पर भी चलती है, कैलिफोर्निया में भी यहां पर चलती है क्या, यहां पर भी चलती है कैलिफोर्नियन करंट, जो कि अगेन ठंडी आपकी करंट है, कोल्ड करंट है, कैलिफोर्नियन करंट, ये भी क्या है, ठंडी करंट है, ठीक है। तो ये आपको मालूम है जहां जहां पे कोल्ड करंट होगा ना, वहां पर भी आपको कोरल्स नहीं मिलेंगे, है ना, वहां पर भी आपको कोरल्स नहीं मिलेंगे। तो याद रखिएगा ये भी एक बहुत बड़ा चुनौती है कि वहां पर कोल्ड करंट्स नहीं होने चाहिए, क्योंकि कोल्ड करंट्स में होता क्या है, नीचे का ठंडा पानी ऊपर आ जाता है, नीचे समुद्र का जो ठंडा पानी है अपवेलिंग प्रोसेस से, अपवेलिंग प्रोसेस से the colder water comes above, ठीक है। तो यहां पर भी आपको कोरल नहीं मिलेगा जहां पर कोल्ड करंट चलता है, ये बात बोल रहा है, ठीक है। यही चीज बताई है क्योंकि because of the upwelling of the cold water from the depth that cools the warm surface water, ठीक है। तो जो ऊपर से नीचे से ठंडा पानी आता है वो आपके गर्म पानी को ठंडा कर देता है, temperature goes below 20 degree centigrade, तो वहां पर भी आपको कोरल्स नहीं मिलेंगे। This explain why coral reefs are generally absent on the western coast of the continents. देखा यहां पर वेस्टर्न कोस्ट, देखो ये कौन सा कोस्ट है आपका, वेस्टर्न कोस्ट कॉन्टिनेंट का। ये कौन सा आपका कोस्ट है कॉन्टिनेंट का, इधर वाला, ये वेस्टर्न साइड है कि नहीं, ये वेस्टर्न साइड है कि नहीं है, ठीक है, ये वेस्टर्न साइड है। इनफैक्ट ये आपका अमेरिका में भी दिस इज वेस्टर्न साइड. तो वेस्टर्न साइड में आपको यहां पर इस रीजन में, इस रीजन में जो भी ट्रॉपिक्स में जो भी वेस्टर्न साइड पड़ेगा वहां पर आपको कोरल नहीं मिलेगा, वहां पर आपको कोरल नहीं मिलेगा, ये भी चीज है यहां पर, ठीक है। On the other hand, the warming effect of the warm currents, example the Gulf Stream, means that corals are found far to the north of West Indies in the Atlantic Ocean, ठीक है, the Pacific Ocean and the Indian Ocean, however, have the most numerous coral reefs, ठीक है। इंडियन ओशन में आप जानते हैं सबसे ज्यादा आपका कोरल रीफ है यहां पर। तो ये बोल क्या रहा है, बोल रहा है कि इस तरफ अगर देखोगे तुम, इस तरफ देखोगे तो यहां पर, यहां पर वार्म चल रहा है, यहां पर कौन सा करंट है, यहां पे वार्म करंट चलती हैं, ठीक है, यहां पे वार्म करंट्स चलती हैं, इधर वार्म करंट्स चलती हैं, ठीक है। तो जहां जहां पे वार्म करंट्स होंगी, खासकर इंडिया में अगर देख लोगे तो इंडिया तो बेस्ट है। इंडिया अगर आप देख लेंगे तो इंडिया क्या है, इंडिया तो इसके लिए बेस्ट है। इंडिया में बहुत सारे आपको मिलते हैं, मालदीव में बहुत सारे मिलते हैं, इन रीजन्स में आपको बहुत सारे क्या मिलेंगे, बहुत सारे आपको कोरल रीफ्स मिलेंगे। इसके साथ साथ ऑस्ट्रेलिया के पास भी आपको बहुत रीफ मिलेंगे, जैसे कि ग्रेट बैरियर रीफ जो कि ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा है, है ना, जो कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा रीफ है, बैरियर रीफ है, राइट। तो ये बात यहां पर इन्होंने बोली है, इसी चीज को हम लोग ने देखा यहां पर। आगे देखते हैं हम लोग यहां पर बात क्या है। दूसरा आप देख सकते हैं क्या दूसरी कंडीशन क्या है। एक तो टेम्परेचर की कंडीशन हमने देख ली, एक हमने टेम्परेचर की कंडीशन देख ली। दूसरी कंडीशन यहां देखेंगे तो क्या है आपका डेप्थ ऑफ वाटर, ठीक है। यहां पर किसके बारे में बात हो रही है, यहां पर डेप्थ ऑफ वाटर के बारे में बात हो रही है। गहराई ज्यादा नहीं होनी चाहिए, it should not exceed 50 fathom. 50 fathom मतलब हो गया कि सिक्स, वन हंड्रेड एट्टी फीट, ठीक है। ये याद रखिएगा, one fathom, one fathom is equal to 6 feet, ठीक है, one fathom is equal to 6 feet. इसका मतलब 30 फैदम मतलब क्या हो गया, 180 फीट। 180 फीट के नीचे सिक्स, ठीक है, 180 फीट के नीचे आप याद रखिएगा कि आपको कोरल नहीं मिलेंगे। क्यों? Because beyond this depth sunlight is too faint for photosynthesis. किसके लिए? फोटोसिंथेसिस के लिए। याद करिए, अब आप एक चीज समझिएगा कि ये जो कोरल हैं, कोरल, ठीक है, कोरल जो आपके इस तरीके से होते हैं, ये कोरल जो दिख रहे हैं आपको, ठीक है, इस तरीके से ब्यूटीफुल कोरल्स, ऐसे आपको कोरल्स दिखते हैं, रंग बिरंगे कोरल जो दिखते हैं। यहां पर, यहां पर आपको एक चीज मैं बता दूं कि यहां पर एक आपको एल्गी जैसा, आपको एल्गी टाइप का एक आपको यहां पर, आ, एलिमेंट मिलता है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं क्या, इसको हम बोलते हैं, इस एल्गी टाइप एलिमेंट को हम बोलते हैं जूजेंथली। क्या बोलते हैं? जूजेंथली बोलते हैं, ठीक है, ये जूजेंथली है। तो ये जो जूजेंथली है, ये जूजेंथली प्लस आपका जो कोरल है, प्लस जो कोरल है, इन दोनों के बीच में सिम्बायोटिक रिलेशन होता है। कैसा रिलेशन? सिम्बायोटिक रिलेशन होता है, मतलब कि दोनों एक दूसरे के बगैर जीवित नहीं रह सकते हैं, है ना, क्योंकि जूजेंथली जो है, जूजेंथली फोटोसिंथेसिस के माध्यम से, फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से क्या प्रोवाइड करता है, ये कोरल को एनर्जी, फूड प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। और जूजेंथली को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है कोरल। तो दोनों के बीच में क्या है, दोनों के बीच में संबंध है। अगर आपका जूजेंथली, जूजेंथली आपका क्या हो जाए, जूजेंथली आपका कोरल से हट जाए, कोरल से अगर जूजेंथली हट जाए, वो कैसे हटता है? तो बहुत सारे कंडीशंस हैं। जूजेंथली जो कि ऑक्सीजन, ऑक्सीजन देता है जूजेंथली, वो टॉक्सिक हो जाता है। मतलब कोरल अगर जूजेंथली को अपने पास रखेंगे तो वो मर जाएंगे, ऐसी भी कंडीशन आती है। नॉर्मली जूजेंथली कोरल दोस्त होते हैं, लेकिन अगर टेम्परेचर आपका बहुत ज्यादा गर्म हो गया है ना, टेम्परेचर बहुत ज्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए। अगर ग्लोबल वार्मिंग की वजह से सी सर, सी, अ, टेम्परेचर क्या हो रहा है, बहुत बढ़ रहा है, तो वहां पर जो जूजेंथली है वो मर रहे हैं और जूजेंथली या आप कह सकते हैं टॉक्सिक हो रहे हैं। तो जूजेंथली जो है ये याद रखिएगा, zooxanthellae gives, gives colour to coral, colour to coral. तो जो कोरल में आपको कलर नजर आते हैं अलग अलग, डिफरेंट, ऑरेंज, ग्रीन, पर्पल, है ना, बहुत सुंदर सुंदर जो कलर नजर आते हैं वो कलर जूजेंथली की वजह से मिलता है। तो जूजेंथली अगर क्या हो, कोरल से हट जाए, तो ये क्या है, चूना पत्थर है, लाइमस्टोन है। और चूना पत्थर कैसा होता है, अगर विदाउट जूजेंथली, याद रखिएगा विदाउट जूजेंथली, अगर आपका विदाउट जूजेंथली हम बात करें किसके बारे में, अगर हम बात करें कोरल को, तो ये कैसा होगा, कोरल इज व्हाइट, और इसी को हम बोलते हैं क्या, कोरल ब्लीचिंग। आप लोग बहुत बार नाम सुनते होंगे प्रवाल विरंजन का, कोरल ब्लीचिंग का। तो कोरल ब्लीचिंग क्या है, कोरल ब्लीचिंग बेसिकली जो है, जब कोरल अपने आप से जूजेंथली को हटा देता है, है ना, तब होता है। लेकिन जूजेंथली और कोरल के बीच में सिम्बायोटिक रिलेशन है, सहजीविता जिसको बोलते हैं हिंदी में, आपस में दोनों एक साथ है, ठीक है। तो यहां पर याद रखिएगा, uh, this is essential for the survival of the microscopic algae, जिसको बोलते हैं एल्गी जो है हमारा, वो एल्गी कौन सा है, जूजेंथली है, on which the coral polyps depend, इसी पे कोरल के पॉलिप्स भी जीवित रहते हैं, ठीक है। Shallow water of less than 100 feet is ideal, ये याद रखिएगा, आइडियल क्या है आपका, 100 फीट के ऊपर ऊपर का भाग जो है आइडियल है। क्यों आइडियल है? इसलिए आइडियल है, वहां पर फोटोसिंथेसिस हो जाती है। But there should be, there should always be plenty of water as polyps can not survive too long out of water, ठीक है। तो दूसरी चीज ये भी है कि आप अगर ऐसा जगह पर कहीं होगा जहां पर हाई टाइड और लो टाइड आती होगी, है ना, तो वहां पर भी ये जीवित नहीं रह पाएगा। मतलब आइडियल अगर कंडीशन आप देखें, तो मैं आइडियल कंडीशन के बारे में अगर बात करूं तो इस तरीके से अगर आप एक कॉन्टिनेंट को देखते हैं, इस तरीके से आप कॉन्टिनेंट को देखते हैं, तो आपका कॉन्टिनेंट क्या है, ये है आपका sea level, this is sea level, ठीक है, ये हमारा क्या है, सी लेवल है, this is the sea level, ये हमारा सी लेवल है। यहां पर यहां तक जो आप देख रहे हो इस तरीके से, यहां से लेके यहां तक, ये कॉन्टिनेंट का ही पार्ट है, this is known as continental shelf. ये क्या कहलाता है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ कहलाता है, ठीक है। इसको हम बोलते हैं महाद्वीपीय मग्न तट, ठीक है। और ये वाला जो खड़ी ढाल आप देख रहे हैं, इसको हम बोलते हैं क्या, कॉन्टिनेंटल स्लोप, इसको हम बोलते हैं कॉन्टिनेंटल स्लोप। अब ये जो है दोनों पार्ट, ये कॉन्टिनेंट के ही पार्ट हैं, लेकिन ये समुद्र में डूब गए हैं। और फिर आता है आपका क्या, एबिसल प्लेन, फिर आता है आपका क्या, abyssal plain. Abyssal plain is basically what, abyssal plain जो है ये सी फ्लोर है, ये क्या है? सी फ्लोर है, ये ओशनिक, ये ओशनिक प्लेट का पार्ट है, ये कॉन्टिनेंट का पार्ट नहीं है। यहां से आप कह सकते हैं ये ओशनिक प्लेट का पार्ट है और इसकी गहराई लगभग, अ, 6 किलोमीटर होती है, ठीक है। इसकी गहराई लगभग जो होती है सी की वो 6 किलोमीटर ऑलमोस्ट होती है। तो यहां पर आप देखेंगे, अगर यहां पर देखेंगे, अब मुझे बताइए क्या कोरल आपको यहां मिलेंगे? नहीं। क्या कोरल यहां मिलेंगे? नहीं, वो अलग है। रेड कोरल और you know precious coral को छोड़ दो तुम, बाकी नॉर्मल जो पॉलिप्स हैं आपके, वो पॉलिप्स आपको कहां मिलेंगे? वो पॉलिप्स आपको उस रीजन में मिलेंगे जिसकी डेप्थ जो है, जिसकी डेप्थ वो कितनी हो, 100 फीट तक हो। यहां पर ये आइडियली मिलेंगे। तो आपको आइडियली ये कहां मिलेंगे? ये आइडियली कोरल्स जो हैं इस रीजन में मिलेंगे, कोरल आपको इस रीजन में मिलेंगे। अब इस रीजन में भी कहां मिलेंगे ये भी समझो, इस रीजन में भी कहां मिलेंगे ये भी समझो। सपोज, सपोज ये वाला एरिया है, ये वाला एरिया है ना, जस्ट अ सेक, इसको मैं हटा दूं। ये वाला आपका एरिया है जहां पर लो टाइड आती है, ये लो टाइड है, और ये जो आपका एरिया है इसको मान लो हाई टाइड आती है, ये हाई टाइड है, ठीक है। सी लेवल इसके नीचे है, मान लो सी लेवल जो है वो कहीं बीच में है, ये सी लेवल है, ठीक है। अब मुझे बताइए, अब मुझे बताइए क्या कोरल आपको इस रीजन में मिलेगा? बताइए मुझे, कोरल क्या आपको यहां पर इस रीजन में मिलेगा जहां पर हाई टाइड लो टाइड आती है? नहीं, यहां पे कोरल आपको नहीं मिलेगा। This is very ideal for mangroves. ये मैनग्रोव आपके जो होते हैं, है ना, मैनग्रोव के लिए तो ये बहुत आइडियल है, ट्रांजिशन जोन है क्योंकि ये, ये मैनग्रोव के लिए तो बहुत फेमस है, बहुत अच्छा है। यहाँ पे मैनग्रोव्स तो आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, लेकिन कोरल यहां नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि जब लो टाइड होगी, जब आपका भाटा होगा, लो टाइड, पानी का लेवल नीचे आ जाएगा, तो बताइए, मैंने अभी आपको बताया ना, कोरल विदाउट वाटर सर्वाइव नहीं कर पाते, पॉलिप्स जो होते हैं हमारे। तो लो टाइड में, लो टाइड है, इस यहां पर पानी नहीं है तो यहां पर कोरल सर्वाइव कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो कोरल आपको आइडियली कहां मिलेगा? कोरल आपको आइडियली जो ये रीजन दिख रहा है, ये रीजन यहां पर है ना, जिसकी डेप्थ आप कह सकते हो 100 फीट तक हो, 100 फीट तक हो इधर डेप्थ, ये वाला रीजन आइडियल होगा। क्यों आइडियल होगा? क्योंकि यहां पर जो हमारा सन है, जो हमारा सन है, ठीक है, जो सन है, सन से, सन से, सन की रेज पेनिट्रेट कर पाएंगी यहां तक, ठीक है, सन की रेज जो है पेनिट्रेट कर पाएंगी और यहां पर इसीलिए यहां पर क्या हो पाएगा? फोटोसिंथेसिस हो पाएगा। इसीलिए यहां पर क्या होगा? फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण, है ना। होता क्या है बेसिकली? होता यह है कि ये जो है अपना भोजन बनाते हैं इस प्रकार, है ना, अपना भोजन बनता है इनका, राइट। तो यहां पर आप देखेंगे तो ये जो है, this, this is what, this is your food, ये आपका फूड है, दिस इज योर स्टार्च, इसको स्टार्च भी बोलते हैं, इसको शुगर भी बोलते हैं।
ठीक है, तो जो आपके पॉलिप्स हैं, जो जूजेंथली हैं, वो जूजेंथली इस तरीके से फूड बना रहे हैं, और ये फूड किसको मिलता है? ये जूजेंथली फूड देते हैं कोरल्स को, है ना। जूजेंथली फूड देते हैं किसको? कोरल को देते हैं, और कोरल इस हिसाब से जिंदा रहते हैं। ठीक है, यही चीज मैंने आपको यहां बताई थी, यही चीज मैंने आपको यहां समझाई थी। ठीक, ये यही मैंने बताया था कि कोरल जो है, ये व्हाइट वाला कोरल है, और ये जो देख रहे हो ये क्या है? एल्गी है, येलो से जो मार्क कर रहा हूं मैं, इसी को हम क्या बोलते हैं? जूजेंथली। अब फोटोसिंथेसिस कौन कर रहा है? जूजेंथली कर रहा है। और फोटोसिंथेसिस पे मिल क्या रहा है जूजेंथली को? फूड, फूड बना रहा है। और ये फूड दे किसको रहा है? ये फूड दे रहा है वो कोरल को, पॉलिप्स को। ये किसको मिल रहा है फूड? उसके बाद पॉलिप्स को मिल रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से सिम्बायोटिक रिलेशन है। और जूजेंथली ही कलर देता है, याद रखिएगा, जूजेंथली ही कलर देता है। ठीक है, हाँ, कलरफुल, कलरफुल दिखता है, मैंने बताया ना, जूजेंथली कलर देता है, राइट। चलिए अब दूसरी चीज, अब तीसरी चीज आपकी इनफैक्ट, ठीक है, तीसरा क्या कंडीशन होना चाहिए? The water should be saltish. जो वाटर है हमारा वो क्या होना चाहिए? वो हमारा सॉल्टिश होना चाहिए, मतलब कि पानी खारा होना चाहिए, मीठे पानी में नहीं होगा, है ना। And free from sediments, and free from sediment. तो यहां पर सेडिमेंट्स भी आपके नहीं होने चाहिए। तो जहां डेल्टा होगा क्या वहां कोरल मिलेगा? Answer is no. याद रखिएगा, जहां डेल्टा होगा, डेल्टा मतलब नो कोरल। क्यों? क्योंकि डेल्टा अपने साथ क्या लेके आते हैं? सेडिमेंट्स लेके आते हैं, सेडिमेंट्स लेके आते हैं। डेल्टा में, डेल्टा में रिवर्स क्या लेके आती है? सेडिमेंट्स। डेल्टा बनता किससे? सेडिमेंट्स से। तो जहां पे डेल्टा होंगे, मतलब कि सुंदरबन जहां डेल्टा है वहां क्या कोरल मिलेगा तुम्हें? नहीं मिलेगा। लक्षद्वीप में मिलेगा। लक्षद्वीप में क्या कोई डेल्टा बन रहा है? नहीं बन रहा है, है ना। गल्फ ऑफ, गल्फ ऑफ कच्छ में मिलेगा, राइट। अंडमान निकोबार Island के पास मिल जाएगा जहां पर डेल्टा फॉर्म नहीं हो रहा है। तो जहां डेल्टा फॉर्म नहीं होगा, मतलब जहां सेडिमेंट्स नहीं होंगे वहां पर मिलेगा। प्लस आप ये फ्रेश वाटर में, रिवर में नहीं हो सकता ये, है ना, ये रिवर्स में नहीं हो सकता है, फ्रेश वाटर में नहीं हो सकता है। आपका सलाइन होना चाहिए, खारा नमकीन पानी होना चाहिए, समुद्री पानी होना चाहिए, ठीक है। Therefore survive in the best moving ocean water well away from the silty coast, ठीक है, और मडी माउथ्स ऑफ स्ट्रीम। यही बात बोलिए, देखो कहां पर होता है, उन जगहों पे होता है जहां पर आपके डेल्टा फॉर्म नहीं होते हैं, जहां पर सेडिमेंट्स डिपॉजिट नहीं होते हैं, वहां पर यह फॉर्म होता है, उनसे दूर फॉर्म होता है। The corals are best developed on the seaward side of the reef, ठीक है, याद रखिएगा कोरल सबसे ज्यादा कहां पर बनता है, तो सीवर्ड साइड होता है रीफ का। सीवर्ड साइड मतलब कि सपोज ये है हमारा, है ना, ये हमारा है इस तरीके से, और यहां पर अगर आपका सपोज इस तरीके से कोरल बना, इफ ये कोरल हमारा बन रहा है तो सबसे अच्छा कोरल किधर बनेगा, तो याद रखिएगा सबसे ज्यादा उठा हुआ भाग आपको इधर नजर आएगा, इधर सी की तरफ आपको उठा हुआ भाग नजर आएगा कोरल का। जो coral reef बना है वो coral reef हमेशा सी की तरफ ज्यादा अच्छा डेवलप होगा, लैंड से ज्यादा सी की तरफ वो हमेशा अच्छा डेवलप होगा, ठीक है, यही चीज वो बोल रहा है। Where constantly moving waves, tides, currents maintain an abundant supply of clear oxygenated water, ठीक है। तो यहां पर क्या होता है, इधर आपका वेव्स आती हैं, इधर आपकी टाइड्स आती हैं और ये लेके आती हैं क्या, ऑक्सीजन वाला पानी, जो कि बहुत जरूरी है। ऑक्सीजन किसके लिए जरूरी है? ऑक्सीजन जरूरी है पॉलिप्स के लिए, ठीक है। आ, ये चीज वहां पर होती है। They also bring adequate supply of food in form of microscopic organism. तो ये बहुत सारा क्या लेके आती हैं, ये बहुत सारा आपका फूड भी लेके आती हैं। अब ये याद रखिएगा, पॉलिप्स जो है, पॉलिप्स, पॉलिप्स अपना फूड, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, याद रखिएगा, कई लोगों को नहीं मालूम है। पॉलिप्स जो होते हैं, पॉलिप्स, ठीक है, ये अपना फूड, एक फूड कहां से लेके आते हैं, ये एक फूड तो ये लेते हैं जूजेंथली से। जूजेंथली क्या करता है, फोटोसिंथेसिस की मदद से, फोटोसिंथेसिस की मदद से इनको दे रहा था फूड, दे रहा था कि नहीं, जूजेंथली इनको पॉलिप्स को फूड दे रहा था फोटोसिंथेसिस करके, खुद फोटोसिंथेसिस कर रहा है वो काई, वो काई है बेसिकली, एल्गी है, वो कर रहा है, वो फूड बना वो रहा है, और वो फूड किसको जा रहा है, पॉलिप्स को जा रहा है। और दूसरा याद रखिएगा, जो ये पॉलिप्स हैं, ये माइक्रोस्कोपिक, माइक्रोस्कोपिक आपके जो प्लांट्स होते हैं, ऑर्गेनिजम्स होते हैं, उनको भी खा लेते हैं। तो ऐसा नहीं है ये पॉलिप जो है खा लेते हैं, बहुत छोटे होते हैं लेकिन ये माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स को खा लेते हैं। तो दो तरीके से फूड प्राप्त करते हैं, ये चीज याद रखिएगा। एक फूड प्राप्त करते हैं जूजेंथली से और दूसरा ये प्राप्त करते हैं माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स से, ठीक है। तो अब हम लोग ने बात कर ली कि कोरल कैसे कहां कहां पे जीवित रह सकते हैं, क्या क्या उसकी कंडीशन है। अब हम लोग बात कर लेते हैं जल्दी से कि टाइप्स ऑफ coral reefs हमारे क्या है, ठीक है। तो एक हमारा होता है फ्रिंजिंग रीफ, एक होता है क्या, fringing reef. Fringing reef is a coral line platform lying close to the shore extending outwards from the mainland. It is sometimes separated from the shore by a shallow lagoon. It is widest when fringing a pro-, pro-, protruding head, head, headland, but completely absent when facing the mouth of a stream. The outer edge grows rapidly because of the splashing waves that continuously renew the supplies of fresh food. The reefs may be about a mile wide, the lying just above the level of a low water and sloping steeply downward on the seaward side to a depth of about 100 feet. तो इसको या जो चीज लिखी है ना, इसको यहां पर हम लोग, अ, डायग्राम के माध्यम से समझते हैं फ्रिंजिंग रीफ को। तो यहां पर देख लेते हैं फ्रिंजिंग रीफ को।
ये देखिए आपका फ्रिंजिंग रीफ है, है ना। अब आप अगर देखेंगे तो एक Island है आपका जेंजीबार, तंजानिया में, तंजानिया के पास एक जेंजीबार Island है, ठीक है, इंडियन ओशन में जेंजीबार। अब जेंजीबार के बारे में देखेंगे तो ये देखिए आप, जो ये देख रहे हो तुम, ये जो देख रहे हो, ये ये हाईलाइट करके मैं दिखा रहा हूं आपको, ये वाला, ये जो है ये आप देख सकते हैं लैंड से आपके अटैच है। ये क्या है, लैंड से आपके अटैच है, ठीक है। इन्हीं को हम बोल रहे हैं क्या, यही कहला रहे हैं हमारे फ्रिंजिंग रीफ। ये जो लैंड से अटैच हैं इनको हम क्या बोल रहे हैं, ये हमारे कहला रहे हैं फ्रिंजिंग रीफ, ठीक है। ये coral reef ही हैं, लेकिन ये लैंड से सटे हुए होते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये जो लैंड है, लैंड पोर्शन से ये क्या है, ये लैंड पोर्शन से बेसिकली अटैच्ड हैं, इनको हम बोलते हैं फ्रिंजिंग रीफ। यहां पर आप देख सकते हैं this is the land, ये लैंड है आपका, ठीक है, this is the sea level, और ये आप देख सकते हैं इस तरफ को उठे हुए हैं हल्का सा, ये हल्का सा उठे हुए हैं, ठीक है, किस तरफ, टुवर्ड द सी। और क्यों उठे हुए हैं, सी की तरफ, सी की तरफ क्योंकि स्प्लैश आता है, वेव जो होती है ना, वेव, वेव अपने साथ क्या लाती है, स्प्लैश, बौछार। और उन बौछार में क्या होता है, ऑक्सीजन होता है, उन बौछार में माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं, फूड होता है, इसलिए कोरल आपको जो डेवलप ज्यादा मिलेगा वो ऐसा उठा हुआ मिलेगा। कहां मिलेगा उठा हुआ, ये उठा हुआ मिलेगा टुवर्ड्स the सी, सी की तरफ आपको मिलेगा। This is fringing reef, ये हमारा क्या है, ये हमारा फ्रिंजिंग रीफ है, ठीक है, this is fringing reef, ठीक। अब हम लोग बात कर लेते हैं यहां पर, अब हम लोग यहां बात कर लेते हैं आगे। हाँ, तो ये था हमारा क्या, फ्रिंजिंग रीफ। फ्रिंजिंग रीफ के बारे में यही बात थी। अब हमारा आता है बैरियर रीफ, ठीक है, एक आगे दूसरा क्या, बैरियर रीफ। बैरियर रीफ के बारे में समझ लीजिए। Barrier reef is separated from the coast by a much wider and deeper channel or lagoon. The reef is partially submerged where it lies above the water level and sand can accumulate on it. A little vegetation is possible. The barrier reefs have narrow gaps at several places to allow the water from the enclosed lagoon to return to the open ocean. Such gaps are very useful for shipping and provide the only entrance for ships to enter or leave the lagoon. The best known barrier reef is Great Barrier Reef, Great Barrier Reef of the coast of Queensland, Australia. It is 1200 miles long, separated from the coast by a channel 100 miles wide in place and over 200 feet deep. तो यहां पर अब हम लोग बात करने वाले हैं किसके बारे में, हम लोग यहां बात करने वाले हैं जो हमारा बैरियर रीफ है, बैरियर रीफ के बारे में बात करना है। बैरियर रीफ आपको कैसा नजर आएगा, बैरियर रीफ आपको कैसा नजर आएगा, तो आइए बैरियर रीफ के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग कि हमारा बैरियर रीफ कैसा नजर आएगा हमको।
ठीक है, ये देखिए, ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं this is this is Queensland, ये हमारा क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया का जगह है। मैं इसको लिख भी दे रहा हूं क्वींसलैंड, ये हमारा क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया। और ये आप देख रहे हैं this is this is a chain, ये आप चेन देख रहे हैं, चेन देख रहे हैं, ये क्या है हमारे ग्रेट बैरियर रीफ है, ग्रेट बैरियर रीफ, इसको क्या बोल रहे हैं हम, ग्रेट बैरियर रीफ बोल रहे हैं। अब यहां पर आप देखेंगे कई जगह पे गैप्स हैं, कई जगह पे बीच में गैप्स हैं, ये वही गैप्स हैं जहां से शिप्स आपकी एंटर कर सकती हैं, ये वो गैप्स हैं जहां से शिप्स आपकी एंटर कर सकती हैं, है ना। ये एक सबसे बड़ा, वर्ल्ड का सबसे बड़ा बैरियर रीफ है ग्रेट बैरियर रीफ, जो कि क्वींसलैंड के पास है। और इसकी चौड़ाई कहीं कहीं पे आप मान लीजिए कहीं कहीं पे 200 माइल तक भी है इसकी चौड़ाई, है ना, 100 से 200 माइल इसकी चौड़ाई है। और इसकी डेप्थ दो हम 200 फीट है, इसकी डेप्थ 200 फीट है। तो इसकी यहां जो लगून है आपका, ये ये बीच में जो पानी दिख रहा है ये क्या है, लगून है। तो यहां देखिए आप, ये लैंड का पोर्शन है, ये लैंड का पोर्शन है, ठीक है, this is a land portion. और यहां पर आप देख रहे हैं कि ये रीफ कहां बना हुआ है, ये रीफ बना हुआ है इस तरफ, ये रीफ बना हुआ है इस तरफ। और इसको बैरियर क्यों बोला है, इसको बैरियर क्यों बोला है, बैरियर इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहां से जो सी वेव्स आ रही हैं, यहां से जो सी वेव्स आ रही हैं, इनको ये रोकता है, इनको ये जो Coral reef है ये रोकता है, इसलिए इसका नाम पड़ गया है क्या, बैरियर रीफ पड़ गया है। और आप बीच में देखेंगे तो ये जो है ये वाटर, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं लगून, ठीक है, इसको हम लोग पहले भी देख चुके हैं लगून क्या होता है, इसको बोलते हैं लगून, राइट। तो बैरियर रीफ आपका इस प्रकार से होता है, ये बैरियर रीफ बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं, यहां पर आगे बढ़ते हैं और अपनी आगे कहानी लेके चलते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये था हमारा बैरियर रीफ, ये था हमारा बैरियर रीफ, ठीक है। अब एक चीज होती है क्या, एटॉल्स होते हैं। अब होते हैं एटॉल्स, ठीक है। एटॉल्स क्या होते हैं, एटॉल क्या होता है, ये भी Coral reef से है। Atoll are similar to barrier reefs except that they are circular in shape. पहली चीज तो ये सर्कुलर होते हैं शेप में, enclosing a shallow lagoon without any land in the centre, मतलब यहां लैंड से संपर्क नहीं है। देखिएगा, the encircling ring is usually broken few places to allow the free flow of water. On the inside of the reef, sand, limestone, debris collect and palm trees like coconut may grow. Such palm trees thrive well in the brackish water of the lagoon. The nuts fall into the water and are distributed widely by floating from one coral island to another. The calm waters are useful for fishing and canoeing. Some of the large atolls, जो कि नाम दिया हुआ है Suvadiva in the Maldives, west of Ceylon, Sri Lanka के पास, have a Over 40 miles across. A number of them provide essential air bases for trans-Pacific aircraft. तो जो ट्रांस पैसिफिक एयरक्राफ्ट है उसके लिए बहुत ज्यादा यहां पर आपको चीजें मिलती है, ठीक है। अब यहां पर हम लोग अगर बात करें तो हम लोग एटॉल को भी देख लेते हैं। एटॉल बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, एटॉल बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। एटॉल को भी हम लोग देख लेते हैं, आइए, ठीक है, कि एटॉल कैसा दिखता है। ये देखिए, अब यहां पर देखिए आप, ठीक है, यहां पर क्या बोला है, एटॉल जो है इन्होंने बोला है कि एटॉल एनसर्कलिंग होता है, एनसर्कलिंग इस प्रकार से आपका एनसर्कल होता है, है ना, इस प्रकार से आपका एनसर्कल होता है। बीच बीच में इसमें देख सकते हैं आप, बीच बीच में पानी आने की जगह होती है, बीच बीच में पानी आने की, पानी एंटर करने की जगह भी इसमें है। और ये गोल सा आपको नजर आ रहा है, ये गोल सा नजर आ रहा है, और इसके बीच में ये कहला रहा है क्या, लगून। ये बीच में जो है ये लगून कहला रहा है। यहां पर ब्रैकिश वाटर होता है, यहां पे ब्रैकिश वाटर होता है, और ब्रैकिश वाटर में क्या होता है कि जो हमारे पाम ट्रीज हैं, है ना, या कोकोनट ट्रीज हैं, तो उनके नट्स जो हैं वो गिर जाते हैं यहां पर, और एक एक अटोल से दूसरे अटोल, ठीक है, ये पहुंचते रहते हैं, एक कोरल से दूसरे, सॉरी, एक coral reef से दूसरे coral reef या एटॉल पहुंचते रहते हैं। अब इनका फॉर्मेशन देखेंगे आप तो यहां पर आप देख सकते हैं ये लैंड फॉर्मेशन है, this is a land formation, और इसके ये लैंड के, ये लैंड नीचे है अर्थ के, और इसके ऊपर आप देख सकते हैं टुवर्ड्स दी सी साइड, ये सी साइड इधर हो गया, यहां पर ये उठा रहता है, और फिर ये लैंड में ऐसे नीचे रहता है, और toward the sea side again ये उठ जाता है। तो यहां पर ग्रोथ ज्यादा होती है कोरल्स की, टुवर्ड्स दी सी, सी के टाइम ग्रोथ ज्यादा होती है, और इसलिए आपको यहां देखते हैं तो इस तरीके से आपको अटोल दिख रहा है। हालांकि इसके नीचे लगून के नीचे यहां पर लैंड है, बट क्योंकि आप जानते हैं कि ये जो लग, जो आपके कोरल्स हैं ये लैंड के ऊपर ही होंगे। कोरल्स कहां होंगे, कोरल लैंड के ऊपर ही होंगे, तो यहां पर आपका लैंड होगा, लेकिन वो अब लैंड आपको नजर नहीं आ रहा है। अब हर तरफ आपको क्या नजर आ रहा है, अब आपको हर तरफ रीफ नजर आ रहा है। और इस तरीके से जो देख रहे हैं आप, ये गोल आपका जो ऐसा एनसर्कलिंग वाला गोल रीफ बन जाता है, इसको हम बोलते हैं अटोल। इसको क्या बोलते हैं, इसको अटोल बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमने एटॉल के बारे में बात कर ली। अब अगर हम लोग बात करेंगे यहां पर, ये हमने एटॉल कर लिया, ठीक है, ये एटॉल के बारे में हमने बात कर ली। अब हम लोग जो बात करेंगे, यहां बात करेंगे प्रोबेबल ओरिजिन ऑफ कोरल्स, ठीक है। तो यहां पर कोरल के ओरिजिन को लेके, ओरिजिन, ओरिजिन को लेके दो लोगों की थ्योरी है। जैसे कि एक थ्योरी है डार्विन की। डार्विन की जो थ्योरी है वो सबसिडेंस थ्योरी है, मतलब कि लैंड का पार्ट नीचे धंस जाता है और उसके कारण आपका कोरल बन जाता है। कैसे बनता है वो हम लोग देखेंगे। तो एक आपका है डार्विन की सबसिडेंस थ्योरी, ठीक है, और दूसरी वहीं पर एक थ्योरी किसकी है, डेलीज की है, डेलीज की थ्योरी है, ठीक है। तो यहां पर दो थ्योरी आपकी आती है बेसिकली, तो देख ले देख लेते हैं, यहां पर हम लोग पढ़ लेते हैं। The subject of the origin of coral reefs have been studied and debated for over one and half centuries. डेढ़ सौ साल तक इसमें इसके ओरिजिन को लेके क्या हो रहा है, इस पे बात हो रही है। Several theories have been suggested but none is universally accepted. तो कोई भी अभी तक यूनिवर्सली एक्सेप्टेड थ्योरी नहीं है इसकी। The most widely accepted theory is that put forward by the great scientist Charles Darwin after his voyage to the Pacific Ocean in 1842। तो 1842 में जो चार्ल्स डार्विन गया, चार्ल्स डार्विन की जो थ्योरी है वो वाइडली एक्सेप्टेड है, लेकिन वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड नहीं है, है ना, मतलब सबने उसको नहीं माना है, ठीक। Known as the subsidence theory. तो याद रखिएगा यहां पर इसकी जो थ्योरी है उसको हम डार्विन की थ्योरी बोलते हैं subsidence theory. Darwin assumed that all coral reefs began as fringing reefs. उन्होंने क्या बोला, as fringing reefs around an island. The topmost portion of the extinct volcanoes that stood above the ocean bed, ठीक है, due to general down warping of the earth's crust, the islands gradually subside, ठीक है, subsided. The corals continue to grow upwards to keep pace with the subsidence. The growth was more vigorous at the outward edge than the landward edge because of the more favorable living condition for coral. So the encircling reef widened, if then formed a barrier reef with it then formed a barrier reef. उसके बाद क्या बना, fringing reef के बाद it then formed a barrier reef with a lagoon between the island and the reef. Eventually, when the land completely submerged, only the outer rims of the reef were seen forming an atoll. The submerged island was covered by a layer of sediments so that characteristics circular lagoon is generally shallow. Thus, atolls mark the position of former islands. More recent researchers by oceanographers have revealed that the ocean floor has in fact been subjected to subsidence, especially in the Pacific Darwin's in the Pacific Ocean. Darwin's explanation was therefore generally correct. ठीक है, तो डार्विन ने जो है ये बात बोली। इसके बाद हम लोग पहले डार्विन को समझ लेते हैं कि डार्विन ने क्या बोला है और कैसे समझाया है। डार्विन की थ्योरी को हम लोग समझ लेते हैं थोड़ा सा। डार्विन की थ्योरी समझ लेंगे तो आपको फिर कहानी जो है थोड़ी सी इंटरेस्टिंग लगेगी, थोड़ी सी कहानी आपको जो है इंटरेस्टिंग लगेगी डार्विन की थ्योरी की। ठीक है, तो ये देखिए, ये है डार्विन की सबसिडेंस थ्योरी। डार्विन की क्या है, ये सबसिडेंस थ्योरी है। सबसिडेंस थ्योरी में क्या बोलते हैं वो समझो। वो कहते हैं कि पहले एक लैंडफॉर्म था, एक इस तरीके से लैंडफॉर्म था, ये हो सकता है वॉल्केनिक Island हो। उन्होंने क्या बोला कि ये क्या है, हमारा वॉल्केनिक Island रहा हो, हो सकता है, या ये कॉन्टिनेंट, नॉर्मल कॉन्टिनेंट भी हो सकता है। तो ये कहते हैं कि यहां पर आपका क्या बनता है, सबसे पहले इस तरीके से फ्रिंजिंग रीफ बनता है। यहां पर क्या बनता है, यहां पर आपका फ्रिंजिंग रीफ बनता है। फिर ये बोलते हैं क्या कि जो हमारा पूरा लैंड पोर्शन है वो लैंड पोर्शन नीचे धंसने लगा, सब्सिडेंस हुआ, हुआ भी है, बहुत जगह पे सब्सिडेंस हुआ है। तो ये लैंड पोर्शन जो है, ये लैंड पोर्शन आप देख सकते हैं यहां पर नीचे की तरफ धंस गया, और इसके साथ जो थे, इसके साथ जो आप देख सकते हैं यहां पर लगून, वो भी पहले ऐसे नीचे धंसे होंगे। यहां पर कोरल not lagoon, वो भी ऐसे नीचे धंस गए होंगे, है ना, नीचे धंस गए होंगे।
पहले लैंड धसा तो इसके साथ जो फ्रिंजिंग रीफ था वो भी नीचे धस गया, लेकिन, लेकिन यहां पर क्या है, यहां पर टुवर्ड्स दी सी इधर से वेव आ रही है, इधर से वेव आ रही है, और वेव अपने साथ लेके आ रही है माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स फूड की तरह। इधर से फूड आ रहा है, इधर से ऑक्सीजन आ रहा है, इधर से फूड आ रहा है, इधर से ऑक्सीजन आ रहा है। तो कोरल जो है वो कोरल इस तरफ क्या हुआ, ज्यादा ग्रो कर गया। कोरल जो है वो इस तरफ क्या हुआ, सी की तरफ वो ज्यादा ग्रो कर गया, ठीक है। और इस तरीके से आप देखते हैं क्या बन जाता है, बैरियर रीफ बन जाता है। इस तरीके से हमारा क्या बन गया, बैरियर रीफ बन गया। ये लैंड हमारा है, ये हमारा बैरियर रीफ फॉर्म हो गया, ठीक है, और ये आपका लगून हो गया। फिर क्या होता है, फिर ओवरऑल ये जो पूरा लैंड है ये पूरा लैंड नीचे धंस जाता है और नीचे ये सबसाइड कर जाता है। और जब ये और नीचे सबसाइड कर जाता है तो इसी के साथ साथ, इसी के साथ साथ सारे लगून जो है आपके कोरल हैं वो भी नीचे की तरफ चले जाते हैं। लेकिन कोरल लगून नीचे की तरफ तो चले गए, यहां पर इस तरीके से ये नीचे चले जाते हैं, लेकिन धीरे धीरे करते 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 क्या सरवाइव करने के लिए, जीवन अपना संभव बनाने के लिए ये इस प्रकार से इधर ज्यादा ऊपर उठ जाते हैं, ठीक है, इस तरफ ज्यादा यहां पर ऊपर उठ जाते हैं। और जब ऐसे करके ऊपर ये उठ जाते हैं और यहां पर भी ये लैंड के ऊपर इकट्ठा हो जाते हैं, तो ये जो लगून बनी है आपकी लगून, ये जो आप लेक देख रहे हैं, इनकी डेप्थ कम हो जाती है, है ना। और दोनों तरफ आपको क्या दिख जाता है, इस प्रकार से आप देख रहे हैं एटॉल बन जाता है। इस तरह से क्या बन जाता है, एटॉल बन जा रहा है, और ये एटॉल हमको इस तरीके से नजर आ रहा है। तो कहने का मतलब है यहां पर पहले लैंड पोर्शन था, वो लैंड पोर्शन नीचे धंस गया और अब उसके चारों ओर, उसके चारों ओर क्या बन गया, उसके चारों ओर एटॉल हमको नजर आ रहा है। तो पहले यही कहना चाहते कि एक वॉल्केनिक Island था, वॉल्केनिक Island के चारों ओर क्या बना, फ्रिंजिंग रीफ बनी, ठीक है। फिर ये फ्रिंजिंग रीफ आपका क्या हुआ, नीचे चली गई। तो इस तरीके से हमको क्या नजर आने लगा, इस तरीके से हमको नजर आने लगा बैरियर, इस तरीके से हमको क्या नजर आने लगा, बैरियर। और बीच में यहां क्या बन गया, यहां बीच में बन गया लगून, ये क्या बन गया, लगून बन गया, है ना। और ये क्या बन गया, ये वाला बन गया हमारा बैरियर, दिस इज बैरियर, ये हमारा बन गया बैरियर, इजंट इट, ये बैरियर रीफ बन गया। और बाद में जब ये पूरा अंदर धंस गया, जब ये पूरा अंदर धंस गया तो हमको केवल क्या नजर आता है, हमको केवल इस तरीके से नजर आता है एटॉल, और यहां पर आपको छोटा सा लगून नजर आता है, क्योंकि ये वाला जो था ये भी नीचे की तरफ धंस गया। तो ये किसकी थ्योरी थी, ये थ्योरी थी हमारे, अ, डार्विन भाई साहब की, चार्ल्स डार्विन की ये थ्योरी थी। किसकी थी, चार्ल्स डार्विन की ये थ्योरी थी, ठीक है। ये चीज आपको यहां पर मिलती है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें यहां पर, ठीक है, तो अब यहां पर देखेंगे आप, तो अब यहां पर आप देखेंगे तो अब यहां पर किसके बारे में बात होगी, अब यहां पर नेक्स्ट बात होगी, एंड नेक्स्ट बात आपकी दूसरी है। Among the other theorist perhaps the American, American geographer R A Dally's Glacial control theory, glacial control theory put forward in 1910 is worth consideration. ठीक है, तो 1910 में इन्होंने एक ग्लेशियल थ्योरी दी, ग्लेशियल कंट्रोल थ्योरी दी, मतलब कि हिमानी जो ग्लेशियर्स होते हैं उसके बारे में बात करी। During his visit to Mauna Kea, है ना, Mauna Kea in Hawaii, Mauna Kea in Hawaii, he noticed the close relationship between glaciation and development of coral reef. तो इन्होंने दो चीज बात करी, इन्होंने कहा ग्लेशिएशन और coral reef के बीच में एक स्ट्रॉन्ग रिलेशन है, क्लोज रिलेशन है। He believed that during the height of the ice ages, the water was too cold for any coral growth to take place. With the absence of a coral barrier, marine erosion was able to attack the and lower the islands. With the return of the warmer climate, the water was locked up and the ice sheet melted. Consequently, there was a rise in the sea level, which in some cases submerged these lower islands. On these wave, uh, wave planned platform, coral began to grow upwards at the rate of a foot in a decade to keep pace with the rising water level. Coral reefs where island still project above sea level and atolls were thus formed. Recent evidence of, uh, boring through coral formation seems to favor Daly's explanation of a change in sea level and consequent erosion of the island. However, the deepest boring revealed that bas reveals basaltic rocks. These corresponds to the subsided islands envisaged by Darwin. Thus, a combination of the two theory accounts for the important features of the coral reef and atoll. तो अब यहां पर बोला गया है कि जब डेली ने ये खोजा तो डेली के खोजने के बाद ऐसा माना जाता है कि दोनों की थ्योरी का मिक्सचर है, बेसिकली दोनों की थ्योरी का मिक्सचर है जिस तरीके से आपके एटॉल फॉर्म होते हैं। लेकिन बोला क्या डेली ने, डेली ने बोला क्या, डेली ने कहा कि यहां पर डेली का जो ग्लेशियर कंट्रोल थ्योरी थी उसने कहा जब ग्लेशिएशन था, जब उसने कहा क्या था, ग्लेशियर, ग्लेशियर एज था, तो हमारा सी लेवल काफी नीचे था, सी लेवल काफी नीचे था, और सी लेवल जब बहुत नीचे था, सी लेवल जब बहुत नीचे था तो हुआ क्या, सी लेवल नीचे के टाइम पे हुआ ये कि जो हमारे, अ, लैंड पोर्शन है, ये लैंड पोर्शन, ये हमारे लैंड पोर्शन क्या हुआ, इरोड हो गए। ये लैंड पोर्शन क्या हुआ, इरोड हो गए। These were eroded. किससे इरोडेड? सी के एक्शन से, सी के एक्शन से ये इरोड हो गए। ठीक है भाई, इरोड हो गए। और जब ये इरोड हुए तो इस समय, इस समय यहां पर बहुत ठंडा पानी था, पहले, पहले बहुत ठंडा पानी था, है ना, क्योंकि जब ग्लेशियर का समय था तो ठंडे में आपके कोरल्स ग्रो नहीं कर सकते हैं, तो उस समय कोरल्स नहीं था। ये भी बात सही है कि कोरल्स तो तब आए होंगे जब ग्लेशियर्स आपका खत्म हुआ होगा, उससे पहले तो कोरल्स ग्रो ही नहीं कर सकते थे, क्योंकि ग्रो कोरल को तो 20 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे का टेम्परेचर चाहिए, इजंट इट? तो ये बात भी सही है। तो यहां पर जब ये इरोड हो गया और उसके बाद जब आपका वार्मिंग, जब आपका सरफेस का जो सी सरफेस है, है ना, वो जब गर्म होने लगा आपका, तब यहां पर क्या बने, तब यहां पर आपके Coral Reefs, आपके फ्रिंजिंग रीफ्स बनते हैं। तब आपके क्या बनते हैं, फ्रिंजिंग रीफ्स। अब होता क्या है, जैसे जैसे ग्लेशियर्स पिघलते हैं, जैसे जैसे ग्लेशियर्स पिघलते हैं, वैसे वैसे क्या होता है, वैसे वैसे आपका, आप कह सकते हैं कि ये हम लोग यहां दिखा रखा है कि हमारे जो आइलैंड्स है ये कट गए, ये आइलैंड जो है ये कट गए, और फिर धीरे धीरे क्या हुआ, राइज इन सी लेवल होने लगा, ठीक है। अब यहां पर क्या था, यहां पर इस तरीके से, इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये पूरा पार्ट पूरा कट हो गया, है ना, ये पूरा कट हो गया। और अब क्या हुआ, अब क्या हुआ, अब हुआ ये कि जैसे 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 आपका सी लेवल राइज हुआ, जैसे जैसे सी लेवल राइज हुआ, ये आपका सी लेवल राइज हो रहा है, ग्लेशियर का एज खत्म हो रहा है, आइस एज खत्म हो रहा है, सी लेवल राइज हो रहा है, तो धीरे धीरे जो ये कोरल्स थे, ये जो कोरल्स थे, ये धीरे धीरे कोरल्स क्या हुए, फैलने लगे। ये कोरल्स धीरे धीरे क्या होने लगे, फैलने लगे, है ना। और ये फैल के क्या होने लगे, लैंड के ऊपर तो आ ही गए, ये जो लैंड पोर्शन था जो इरोड हो गया था इसके ऊपर तो आ ही गए, प्लस ये सीवर्ड, आप जानते हैं सीवर्ड क्योंकि फेवरेबल कंडीशंस हैं, क्योंकि यहां से वेव्स आ रही हैं ऑक्सीजन और फूड लेके, तो इस तरफ ये बढ़ गए। तो अब अगर कुल मिला के देखा जाए, कुल मिला के देखा जाए तो डार्विन की थ्योरी, डार्विन की थ्योरी सबसिडेंस वाली है ना, और इनकी सी राइज वाली, तो यहां पर इसका मिक्सचर है एटोल का, किसका, कि सबसिडेंस, सबसिडेंस हुआ यहां पर, सबसिडेंस की थ्योरी सही थी, क्यों, क्योंकि वॉल्केनिक आइलैंड हमको मिले, हमको जो रॉक मिला है ना, वो रॉक कैसे मिले, बसॉल्टिक मिले हैं। बसॉल्ट रॉक का मतलब होता है लावा से बना, बसॉल्ट रॉक का मतलब क्या होता है, लावा से बना। तो सबसिडेंस थ्योरी में जो वॉल्केनिक आइलैंड बोला था है, और इसके तरफ चारों तरफ क्या था, फ्रिंजिंग रीफ था, इसके चारों तरफ फ्रिंजिंग रीफ था, ठीक है। तो ये तो आपका सही था कि ये बेसॉल्ट से बना हुआ है, क्योंकि जब हम लोग ने अभी खोजा, जब डीप डाउन हमने अटोल में क्या करा, माइनिंग करी और वहां से चीजों को निकाला, तो पता चला कि ये बेसॉल्ट रॉक के बने हुए हैं। और बेसॉल्ट रॉक्स कैसे बनते हैं, तो ये याद रखिएगा, बेसॉल्ट रॉक मतलब होते हैं वॉल्केनिक रॉक्स, बसॉल्ट रॉक मतलब क्या होते हैं, वॉल्केनिक कह लो या कह लो लावा रॉक्स, ये लावा रॉक्स होते हैं। तो इससे ये पता चलता है कि ये जो हमारी सबसिडेंस वाली थ्योरी है वो तो सही है कि भूमि का पार्ट नीचे चला गया, कौन सा लैंड, ये जो आपका देख रहे हैं ये पार्ट ये नीचे है, लेकिन ये नीचे कैसे हुआ, ये नीचे क्या नॉर्मली नीचे चला गया या सी लेवल राइज हुआ, तो यहां पर सी लेवल राइज हुआ, यहां पर क्या हुआ, सी लेवल राइज हुआ। तो दो थ्योरी की मिक्सचर है, दो थ्योरी का मिक्सचर है कि सी लेवल राइज हुआ और सी लेवल राइज होने पे क्या हुआ, पूरा का पूरा हमारा जो वॉल्केनिक आइलैंड था वो डूब गया, है ना। और यहां पर बचा क्या रह गया, एटॉल बचा रह गया, यहां पर बना क्या रह गया, एटॉल बचा रह गया। तो डैली और डैली और डार्विन की दोनों की थ्योरी जो है वो पूरी तरीके से सही नहीं है, दोनों का मिक्सचर है। एंड मिक्सचर क्या समझा रहा है आपका, मिक्सचर बता रहा है कि अटॉल का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो दोस्तों यही था आज के लेक्चर में, और पूरा हम लोग ने कर लिया है आइलैंड और Coral Reefs को डिटेल में कर लिया है। आप gc leong की एक बार रीडिंग कर लीजिएगा, बहुत अच्छे से आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी, क्योंकि मैंने कोई भी पॉइंट ऐसा नहीं है जो छोड़ा है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you, take care, bye bye, फिर मिलते हैं परसों नए लेक्चर के साथ।